इस शहर को ये हुआ क्या? कहीं राख है तो कहीं धुआ धुआ धुआ? क्यों कोई कुछ नहीं बोलता? चुपचाप धुए को क्यों छेलता? हो गई भरताष्ट की अब इंतहा, बुझे सिगरेट पीडी दिखे चलती जहां, पब्लिक प्लेज पर सिगरेट पी ना मना है, उलंगन करने पर होगा जुर्माना, धुम्रपान ना करें ना करने दें, धुम्रपान पढ़ेगा मेहंगा, खुशी कौन नहीं चाहता, लेकिन किस कीमत पर? धुम्रपान मेहंगा पढ़ता है, धुम्रपान आपके लिए हानिकारक है, और आपके चाहने वालों के लिए भी, धुम्रपान पढ़ेगा मेहंगा, सिगरेट पीना कैंसर का कारण और जान लेवा है, शाराब पीना सेहत के लिए हानिकारक है, एक गाउं के बाहर मंदिर में एक हाथी आया, उसे देखने के लिए वहाँ तीन नेत्रहीन लोग आये, एक ने उसका पाउं चुकर देखा, और उसने कहा, ओ, ये हाथी तो खंबे की तरह है, दूसरे ने उसके पूँच को चुआ, और उसने कहा, हाथी रसी की तरह है, तीसरे ने कान चुआ, और उसने कहा कि हाथी तो सूप की तरह है, ये कहानी हम सब जानते हैं, उन तीनों की आँखे नहीं थी, इसी लिए उन्होंने ऐसा समझा, अब देखिए आँख वालों की कहानी, ये हैं कीर्थी, ग्रेजुशन पूरी कर चुकी हैं, बहुत ही टैलेंटेड हैं, एक मिडिल क्लास फैमिली से हैं, तकलीफ में पली बढ़ी हैं, इसी लिए आगी की जिंदगी सु पूर्ती भर देती हैं, सेवा भाव इनमें कूट-कूट कर भरा हुआ है, मदर टेरेसा इनकी रोल मॉडल है, शादी का कोई रादा नहीं है, हाँ लेकिन मन चाहा लड़का मिला, तो इनकार भी नहीं है, और ये हैं प्रीती, प्रामभण के घर में जन्म लेने के बाद भी परिवार के संसकार को फॉलो करने के लिए तैयार नहीं, घरवालों ने जो लड़का पसंद किया है, वो इनका करीबी रिष्टेदार है, और वो इन्हें पसंद नहीं है, इन्हें सिर्फ एक पती नहीं चाहिए, मर्द चाहिए, मतलब ही मैन, खैर, उन तीन नेत्रहीन लो हाँ लेकिन इनके सपनों में खरा उतरने वाला कोई एक शक्स तो है, कौन है वो मिस्टर पोफेक्ट में झाहिए, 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 म हुआ है मिस्टर विराट प्रसाद मा बाप का एक लौता बेटा टाइम का पंक्चोल हमेशा हर चीज में फरस्ट और आज जान गवाने के लिए भी फरस्ट ही आओगे क्यों मैं सही बोल रहा हूँ ना तुम जैसे बड़े बिजनेसमेन लोगों को मैं अच्छा बिल्डर समझता था लेकिन आज देखने के बाद पता चला तुमारा बॉस एक सरकस कंपनी का उनर है अपने आपको माफिया डॉन समझकर लगता है ज़्यादा चर्बी चड़ गई है तुमारे जिसम में खून तो है नहीं लेकिन सारी हड़ी पसली जरूर तूडूंगा डॉक्टर खुद समझने पाएगा कि क्या किया जाए सोच लेना किलाओे जरूर ये पाड़ ऩज़ हुआ रखार बूद시다 थाएएभ़ा रचान प्सक्षाइब इस उस डखवाँ जडस थाएभवा थेड़ा प्सक्षाइब इस थाएभ रचाइब दूब छुब जडस बड़ व्हुअा फ्हुबस्ट नहीं रिवाइद और प्याजुब्योब धनके अंके यह जुट जुट, वे हैं आपक आपको बाजरी ब्रचेट चेक पर प्रचेक। चेक पर यह इंग जुट्ज कुछुन्स, बीज बेगी का छूग्यू एच्कुस्क्वम, इवा दो और बागे वो प्रोजेक्ट मुझे हर हाल में मिलना चाहिए उस पर साइन ना करना ही तुम्हारे लिए अच्छा होगा इस वक्ट टाइम क्या है? जब सामने मौत का फरिष्टा बैठा हो तब मरने वाला घबराहट के मारे अपने साय से ही सवाल करता है ऐसे में तुम उसे टाइम पूछ रहा है? शाप, नाइन ओ क्लॉक इस वक्त यहां ग्यारा बज रहे है तेरे वक्त से पूरे दो घंटे आगे हूँ टाइम, प्रोजेक्ट, दोनों में तो फिर एक बात समझ ले कि तु जिस पर साइन कर रहा है वो तेरी मौत का फर्मान है मौत का बहुँ है तुम्हारा जाना जरूरी है अच्छी अपोर्चुनिटी है सेलर भी बहुत अच्छी है हाँ तुम्हारी बेहन भी एई कहके गई थी लाट कर आई तो पेट पे बच्चा लेकर आई इस बच्चे का कौन सहरा है कल पूछेगी मेरा बाप कौन है तो क्या जवाब दूँगा लोगों से मेरा दमाद दुबई में है ये बोल करके अपनी इज़्द बचा रहा हूँ पता है तुम्हे तो दुनिया वालों काप सच्चाए क्यों नहीं बता देते जूट क्यों बोलते हैं इज़्द गवाने वाली सच्च से बहतर है वो जूट जिससे इज़्द बची रहती है इसलिए अभी तक इज़्द बची हुई है मैं नहीं चाहता कि दुबारा वैसी घटना इस घर में घटे समझ गई ना मेरी बात तुझे ये काम धाम करने की कोई ज़रूरत नहीं है मैं तेरे लिए कोई योग इलर का ढूनता हूँ घर बसा ले लेकिन पती वही है जो हमें समझ सके किसी अंजान को अपने गले में बानकर मुसीबत जिलना बेवकूफी है आज तो इतनी बड़ी-बड़ी बातें कर रही है उसके वज़े ये बेवकूफ खुद है मा आप इने समझाओ ना मा मैं जिन्दिके में कुछ बनना चाहती हूँ मा आप समझने की कोशिश करो सच कह रही हूँ मैं ऐसे कोई गलती नहीं करूँगी एजी कीरती गुड़ बट वन थिंग मिस कीरती ये एक मुल्टिनाशनल कमपनी है ये ड्रेस ये सादगी यहां नहीं चलेगी सो ये बेटर चेंज और स्टाइल और स्माइल शूर सर Hi Kirti, you are looking gorgeous Hi everybody Hello ma'am Please sit down Okay, investors meet How does it go? Excellent ma'am Agreement signed This is a 10,600 crore project एक प्लांट के अंदर तीन शिफ्ट में हजार लोग काम करेंगे, especially for rural people. Only thing is हमें government से land अलॉट करवाना होगा, we need at least around 4860 acres, वो हमें cabinet से अप्रूव करवाना होगा. Okay, fine. एक सवाल, इस project को government क्यों मन्जूर करेगा? Good question. आज जो power problem चल रहा है, इससे government को बहुत problem हो रहा है. बगल की state की politics की वज़े से, और central में opposition की वज़े से, हमें central government से कोई help नहीं मिल रही. ऐसे वक्त में हमारी government अगर ये project स्टार्ट करेगी, पावर के मामले में हमारी state सबसे powerful बनेगी. इस प्रोजेक्ट को government ही नहीं, कोई भी ना नहीं करेगा. मैं सिंग हूँ, और हमेशा सिंग रहूँगा. इस project को तयार करने के लिए उसने foreign investors को ready किया होगा. लेकिन यहां के सारे महारतियों को मैं खरीद कर रहूँगा. सर, ये काम इतना आसान भी नहीं है. मैडम स्ट्रिक्ट है. यहां हर कोई स्ट्रिक्ट है और हर किसी के अपने उसूल है. शत्रंज में सबसे खतरनाक किस की चाल होती है. क्या तुम्हें पता है? वजीर की चाल. और ये सिंग इस खेल का वजीर है. ये साबित करने के लिए सिर्फ एक अपॉइट्मेंट चाहिए. वो भी दो मिनट का. सर, दो मिनट में क्या हो पाएगा? नेशनल एंथम सिर्फ बावन सेकंड का है, लेकिन उसकी पावर? मुझे सिर्फ दो मिनट का अपॉइट्मेंट दिला. देन आई विल शो यू दा सिंग्स बावा. वो कौन है ये जानने के लिए हाफ एना लग जाएगा? और वो कहते हैं कि दो मिनट की बात है? मैंने भी उनसे यही कहा, मैडम. ठीक है. नेक्स्ट. मैडम, महिला संस्ता वालों की आपने जो हेल्प की थी उसके बदले, उन्होंने आपका अभिननन करने का एक प्रोग्राम रखा है. आपको पता है कि ये सब मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है. उनसे कह दो मैं बहुत बीजी हूँ. प्रोग्राम कैंसल करें. ये तो सच है ना कि मैं बेजी हूँ. जूट तो नहीं बूल रही है. तो फिर सच ही बता दीजिए. मैडम, वो सिंग… वो भी बाकी है. ठीक है. मुझे गारी तक पहुँचने में दो मिनिट लगेंगे. ओके? ओके मैडम. आएम सिंग. सुरेंद्र सिंग. बैसिकली बिजनस्मेन. एसस ग्रूप आफ कंपनीज का शेयर्मेन. हमारे फूर फादर्स के जमाने से ही हम देश की सिवा कर लिया है. आपके हस्बेंड और मैं बहुत क्लोस थे. देड़ मेनिट हो चुके हैं. आपके हस्बेंड ने हमें चुपके से हंड्रेट क्रोर रूपीज दिये थे. सब ब्लैक मनी थी. अब वो नहीं रहे. उसके बारे में क्या करना है आपको सोचना है. आप. टू मिनट्स हो गए. करियो आप. प्लीज. रात को डिनर पे बात करते हैं. थैंक्यू मेडम. केहू जी. बेटा इतनी बड़ी कंपनी में काम करता है. आपको काम करने की क्या जुरूद है? मैं किसी का टुकड़ों पे नहीं पलना चाहता हूँ. आपकी किस्मत ही खराब है. भैस के आगे बीन क्या बजाना? मैं ही पागल हूँ जो आपको समझाती हूँ. जाबना काम कर. कमला, जल्दी आना, लेक मत होना. लड़के वाले आज तुम्हें देखने आ रहे हैं, पहले उनसे कह देना, दान देज में उन्हें पूटी कवडी नहीं मिलेगी. इसलिए पहले ही बताया था, मैं जिस लड़के को चाहती हूँ उससे से शादी करूँगी. क्या कहा? मेरी जादी करवाने वाले तुम हो, उसकी शादी के लिए दहिश देने वाले में तुम हो, अब चोटी का सारा खर्चा में तुम ही उठाओगे क्या? पक्वास बनकर कोई सुनेगा तो क्या सुचिगा? सुनो, तुम उसकी बात सुनकर अपना दिमाग क्यों खराब कर रही हो, तुम्हारा भाई अभी जिन्दा है ना? मैं उसके लिए नहीं रो रही हूँ. तुम्हारे बच्चों को खिलोने या कपड़े चाहिए? कल तुम्हारे जीजा जी का बिर्टे है, जब से शादी लेकिन इस साल ना ही वो आ रहे हैं और ना ही मेरे पास पैसे हैं, इसलिए रो रही हूँ. ये लो, रखो, ये लो, ये भी रखो, मैं तुम्हारे घर पे नहीं आऊँगा, तुम ही आती रहना, ठीक है ना? ठीक है, जानती हूँ. वेरी गॉड, औरतों को हमेशा ऐसा ही होन जानती हूँ, लेकिन ये मुम्किन नहीं है. क्यों? शाम को आएगा, तब बताऊंगी तुम्हाँ. ब्लैक मनी से तो आपको ही फाइदा होगा ना? मैनत से कमाया हुआ पैसा हमें छोड़ कर नहीं जाता, और बिना मैनत का पैसा कभी टिकता नहीं. मैने सुना था के सिंग बहुत ही इमानदार शक्स है. यू प्रूवड इट. थैंक्स मेडम. आपको मुझसे कोई हेल्फ चाहिए तो बताइएगा. हमारे बीच कोई गलत फाहमी नहीं होनी चाहिए. कभी नहीं होगी मेडम. I have a project and this is my project report. येस, it's good. थैंक्यू. समझी आपका काम हो गया है. थैंक मैं चलता हूँ. I will send you amount. हाँ. मान गया आपको. लेकिन सो करोड बहुत होते है. हेलो. इट्स 10,600 क्रोर प्रोजेक्ट. परसेंटेज ही बनता है 300 to 400 क्रोर. और अभी सिर्फ 100 क्रोर में ही मेरा काम हो गया. सिर्फ छोटी सी मुलाकात में. सीम मेरे मुठ्धी में. और आगे ज गोड़. परसेंटेट परसेंज को मैं यूज करूँगा. विद यूर परमिशन सार. शो सार. थैंक यू. थैंक यू एवरिबड़ी. सार, आज की यूद के लिए आप एक रोल मॉडल है. सो, विल यू प्लीज गाइड इस आल? हम. काम्याभी मिलती है भाग दौड से. और भाग दौड करने के लिए आउसर की जरूरत है. इसलिए हर आउसर का सही इस्तिमाल करवा. दूसरों पर जीत हासिल करने से पहले, खुद पर जीत हासिल करनी चाहिए. And one more thing. Participation or performance are two wings of life. I wish you all fly high with those wings. All the best. Huh? तू ऐसे क्यों देख रही हो उसे? What a great personality. उतना ही नहीं यार. जानती हो उसकी कितनी प्रापर्टी है? More than 6,000 crores. उनकी company का establishment 16 countries में है. अपने माता-पिता का एक लौता है और वो bachelor भी है. ऐसे ही लड़के को मैं ढूंड रही थी. Hi, Sir. I'm Kirti. Hi. मैं इस कंपने में काम कर रही हूँ. Uh, autograph? Yes, Sir. She's very promising and talented. So smart. Uh, if you don't mind, मैं आप से मेरा... Mr. Virat Prasad, one minute, please. Excuse me. Hello? अरे, तु किस सोच में डूप गई? किसे चाहिए, यारे, टेंशन वाली लाइफ. ऐसे शक्स को लाइफ पार्टनर बना लो, तो पूरी लाइफ आराम से कटेगी. सब का है ये राजा, इसके साथ आए मजा, तुश्मन को दे सजा. दीना, दीना, कभी ना ये भासा, ये सब के दिल में बसा, रोते को दे हसा. दीना, दीना. पं-पं-पं पं-परंप तु बी शक्त हमारे गा. शोब लाप हडगाए पं-परंप आग लगाए, पं-परंप अने चलाए, पं-परंप पन ए आजाओ शेहे जागा. He's all on the way we ride, he's gonna to be we ride Just sit all the time we ride, we ride, we ride, we ride He's all on the way we ride, he's gonna to be we ride The man on the floor we ride, we ride, we ride Sabka hai ye raja, iske saath aay maza Kushman ko dee saza We ride, we ride Shere ki chale chale, shikar ka shikar karay tu देखे जो, दो जोगो, कोई हसी न, चह जाए तेरा फितू आँखों में जो आला जले, जलती जिंगारी है तू Hero जैसा लगता है, तब भी नहीं गुरू Tuna hai, Sharmila, Gata hai, Tusrila Tua Ice Cream, Vanila, My Chocolate, Chips Mix hoja Pam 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 तुम्हेरा हुद मिल्वाः लस्मीन स्यल्वारा मेक अब तुम्हार इव लट चुछव दूनाँ जल गया तेरा जादू हो गई मैं बेग कवू मैं हूँ तेरी प्रेला और तू है मेरा मजनू हुई मैं तुझे पे पिदा तू ही मेरी आरजू दिल में तू चलता है जैसे कोई जुगनू हाई टेक जैसी मैं हूँ एंटेक जैसा है तू गोड़ी मैं देसी बाबू अपनी जोड़ी नमवा मैट में जैसा है तू रोके जैसी मैं हूँ अपने पास खीचे है तू आईगा अब तू पार चल यार साथ में चलते हैं नहीं यार जिसे किसी लड़के से प्यार हो गया हो उसका मन कहा लगेगा तू ने उसे अपने दिल में बसा लिया लेकिन पता ने उसके दिल में कौन है फिक्र मत कीजिए गुरवार को मेरा बिटा आपको पैसे दे देगा अगर इसके अलावा और कोई मदद चाहिए तो कह दीजिए बेटी मुझे जब भी कुछ जरूत पड़ेगी तो मैं मांग लूगा अब जिचकूंगा नहीं हम चलते हैं इस बच्ची का नाम सफूर्ती है इसे बच्चों से बहुत प्यार है बेटी इनका नाम है विराट प्रसाद और ये इनकी मा है हमारे देश के बड़े दौलत मंदों में से एक हैं ये लो नहीं ये बहुत छोटी बात है पैसों से सिफ अमेरी मिलती है लेकिन इनसान के अच्छे गुणों से इजज़त मिलती है बेटी तुम्हारे अंदर वो दोनों गुण हैं बेटी ये हमारे आश्रम को मौकों मौकों पर अच्छी खासी रकम देते रहते हैं आज मेरी मम्मी का बर्थडे है तो इसलिए हर साल एक अनाध अश्रम और एक स्कूल को गोध लेकर उसे डेवलप करना ही हमारी चाहती लीजे और इस फ्रॉम माई साइड को स्पेशल है क्या मेरा भी बर्थ है अरे मेटी मैं तो भूली गया था मुझे माफ कर देना जनम दिन बहुत मुबारक हो यही मेरी सोच है Really, you are great Mammy, इनके आगे हम कुछ भी कर लें, सब कुछ वेस्ट है No, I'm sorry, मेरा मतलब आप लोगों को हट करना नहीं था तुमने कुछ गलत नहीं कह खेर, यहां आते रहे, हमें बहुत अच्छा लगेगा कुछ लोग तो सर्फ हमें दिलासा देने के लिए हमारी तारीफ करते हैं लेकिर फिर भी हमें सब कुछ समझ में आता है हम सब के जीवन में कोई नो कोई मकसद है लेकिन इन बच्चों के जीवन में कोई मकसद नहीं है I feel No, no, I like your thought Mami, we'll discuss this in the evening Okay इससे बच्चों में बांट दीजिए जी, जरुआ बुरवार को मिलता हूं जी स्पूरती, I like you आटरो हम सब कर दो बातरे कर कोई बच्चों हुआ एक झाल कर दो क्षिए और दूब कर दूँ है सौरी अब और दूब और युँ, इसमेरे बगले, बड़िए अफोरे और जब यहाँ इसका रडिक में प्रड़ी उतक प्रड़ी दौने उतकर बॉल की तरह होती है, क्रिकेट बॉल, उस बॉल को कैच करने वाला है, हैंड होता है, चेंट्स, और ऐसी अपरचुनिटी मिली है, इस हैंड को, मिस नहीं करना चाता है, जिसके दिल में जटका लगा, उसका दिल जिंगा लगा, ओ, I'm sorry, hello, sorry, मुझे आने में लेट हो जाएग ग्रेट, वैसे आप क्या करते हैं, I'm, I'm an engineer, software engineer, oh, you look hard, oh, thank you, but I'm a little short, but you're very smart, oh, yeah, you miss, pretty, oh, pretty, my love, दिल चेर गई, nice name, आप बहुत अच्छे इंसान है, thank you, because इतने बिजी होते वे भी आप, no, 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 बिल्कुल नहीं, बिल्कुल नहीं, लेडीज को देखकर मैं बिल्कुल पर्फ की तरह पिखल कर उनकी और बह जाता हूँ, कहां जाना है आपको, Orion Mall, can you help it out, keep this, sure, come on, miss, are you comfortable, yeah, कुछ spell आ र आप वो खाने वो जी चीज नहीं है मैडम, Orion एक पर्फ्यूम का नाम है, जो इस परेकी जाती है, महके देखे, देखे, कैसा लगा, सुपब, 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 मैं जोर से गाड़ी भगाऊंगा, और फिर जोर से ब्रेक मारूंगा, तब आप मुझसे जोर से चिपक बोरी सिने के लिए नहीं, इस के लिए है, बहुत बहुत बहादूर लड़की हैं आप तो, वा, क्या हूँ आपको, फास्ट एंड फ्यूरियस हो गए थे, अचानक स्लो एन स्टड़ी क्यों हो गए, वो सामने बहुत क्राउड है, कहां से रिकलो यही सोच रहा था, ठीक है आप निकल जाएगे, मैं यहीं उतर जाती हूँ, हालो, excuse me, आपको तो औरियंट मॉल जाना था ना, मेरे फ्रेंज ने अगर मुझे आपके साथ देख लिया, तो मुझे चैन से जीने नहीं देंगे, जल जाएंगे, प्लीज, मुझे अपना नमबर देंगे, लिख लिजे, आपका नमर क्या है, जब ज़रूरत पड़े की, तब मैं ही फोन कर लूगे, आप जब चाहे मुझे फोन कर सकती है, डोंट रिजिटे टो कॉल मे, 24 x 7, आम एट वर सर्वेस, ओके, क्या भाई क्या प्रब्लम है, रास्ते से गाड़ी खटाओ, हेई, गाड़ी को ठोक कर आया ना, पहले नुकसान भर, यह क्या बात हुई, एक तो ओवर स्पीड आकर गाड़ी को तुमने ठोका, और उपर से हमसे पैसा मांग रहे हो, चलो अपनी बाई खटाओ, हेई, तु कियार में यहां लफडा हो जाएगा, फिर उसे क्या फाइदा होगा, क्यों माशे, आप भला इन्हें सपोर्ट क्यों कर रहे हो, इसी को कहते है प्यारे, यूद का पावर, हमसे जो भी टकराएगा, कुछ नहीं होगा, किसान नहीं है तो अनाज नहीं मिलेगा, ड्राइवर तो ट्रांस्पोर्ट एजन्सी नहीं रहेगी, क्या बात कर रहे हो, अपनी आउकात मेरा, तुम लोग यह गलत कर रहे हो, तुम लोगों की भी इज़त है, उसे गवाओं मत, सॉरी फॉरे, यह चल रहे है, आया सीख देने, ऐसे कई टपोरियों को हम देख चुके हैं, कोट पहन के अपने आपको हीरा समझ रहा है, गुरुबक्ष जी, तुम जाकर वो फाइल सब्मिंट करो, ठीक है सिर, देख उस हीरो को, कोट गंदा ना हो जा, इसलिए गाड़ी में रख रहा है, खा दी जनता के रख्षा के लिए, खाकी देश के रख्षा के लिए, चड़ी और बनियान इज़द बचाने के लिए, और कोट इज़ददार के लिए, मैं कुछ काम से बाहर आया हूँ, I'll get back in 10 minutes, ओंदार के दिए इज़दददददददददच के ब carnival रहर आया है, ёт ग tutorials पली trigणों से इज़ददददददद ग्रोजचने के लिएटरेसे, घ्लयं और कोटिए के लिए झाहते है, नई करेक्ट होना चाहिए एपीडी प्रेजेंटेशन बहुत इंपोर्टेंट है फिर से एक बार चेक कर लो मुझसे रेस लगाएगा चाहे कोई भी हो हम तुमसे सवा सेर हैं यह दिखाना जरूरी है उरूर हो प्रेजार ट भूई शिसंदे Kam से इझ मेंदेशन जयसे इंपोई से इंज मेंदेशने अमिदेशने से इंज एरूर कोई से इंडिसे इंडाएगκα की बाएगगा है नहीं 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 भाई नहीं शॉरी भाई चल उट छोटी छोटी बातों को बड़ा बना कर औरों को परिशान करने से कोछ आसिल नहीं होगा तुम जैसे जवान लोगों के करने के लिए और भी बहुत से काम है समझ गया ना हाँ भई इस सब क्यों निस्टब कर रही है हलो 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 क्या फिल्म देखने अरे छोड़ यार यहां लाइफ शू चल रहा है अगर आक्शन देखना है तो उस हीरो का नहीं इस हीरो का देख हलो सर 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 चलो भई सर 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 लीस भो यह जिए नहीं मैं यहांग यह जिती कर दो प्धर शुआर फुआना है कर दो प्धर क्र आप अलोगा भॉटना है अए्वा यह जिए झे उख उवाद एंग प्रान पने बहुत रहुत मुझे लगता है मेरी लाइफ का हीरो यही है तू लड़की है कि कयामत है शादी करने वाले लड़के के सामने उधम बचाएगी तो क्या ये तुझ से शादी करेगा? शादी? किसके साथ? और किसके साथ? हमारे पांडू शर्मा के साथ? मैं नहीं करने वाली क्यों नहीं? शास्त्रों का इसे अच्छी तरह से ग्यान है सारे मत पटाफट बोल देता है इस भॉंदू के साथ शादी करके मुझे अपनी लाइफ नहीं कराब करनी क्या कहा? जो सुना वही कहा लेकिन क्यों? ये मेरी जिंदगी है जाती बदल दूँगी पर फैसला नहीं फर्स्ट अफॉल मुझे शराबी बिल्कुल पसंद नहीं ऐसे में तुम दोनों पीकर मेरे घर आयो फिर भी तुम लोगी बताओ मैं तुम्हारे लिए क्या कर सकता हूँ मुझे मदद चाहिए यार बिजनिस में लॉस हुआ है कर्सदार भी बहुत सता रहे हैं इसलिए हम बहुत कुछ बेच चुके हैं घर वालों ने भी हमें घर से निकाल दिया है यार बचपन के दोस्तों इसलिए हम तुमारे पास आये हैं अगर कुछ पैसा दे देता तो हम कुछ धंदा शुरू कर लेते हैं नहीं तो हम लोग फुद खुशिकर होगे हैं है ना अच्छी बात है प्रॉब्लेम साल हो जाएगा ना जाओ जल्दी जाओ लेट हो गया है मुझे भी सोना है जिन्दगी बॉक्सिंग रिंग की तरह होती है तुमारे रिंग में उतरता है जीत अनौस नहीं होती खेलना पड़ता है मेनद करनी पड़ती है तब जीतते हैं ऐसे ही जीत हासिल नहीं होती है ममी ये दुनों मेरे दोस्त हैं ममी हर कोई बात नहीं बैठे रहो, बेटा तुम लोग करते क्या हो, उसी के लिए तो यहां आए है, ठीक है, तुम लोग बैठ कर बाते करो, मैं खाना लगवाते हैं, ठीक है मामे, तो बताओ, तुम दोनों क्या करना चाहते हो, अगर तुम पैसा दो, तो एक गैरेज है, उसे ल मंतले इंस्टाल्मेंट चुकाना पड़ेगा, सोच लो दोनो, दुखडा सुनाने वाले बहुत हैं, जिसके अंदर इंसानियत है, वही उसे सॉल्फ करता है, चलो, खाना खाते हैं, नहीं गुरू, क्यों, फोकर्ड में मिलता तो जाकर बोतल खोलते न, दुबारा किसी को पहनाने के कोशिश मत करना, चलो, खाना खाते हैं, यह क्या बेटा, वो हेल्प मांगने आए थे न, तुमने कहा उधार दोंगा, इंस्टॉल्मेंट भी फरना पड़ेगा, यह सब क्या है बेटा, मैंने मदद करने से कहां इंकर किया, मा, मैं तो बस उधार दे रहूं, पर जिम्मेदारी का एसास भी होगा, उसके बाद उन्हें ज्यादा पैसा दे कर एक अच्छा बिजनेस खोल कर देना मेरी जिम्मेदारी है, उस वक्त जब मैंने तेरी बाते सुनी, तो मुझे बहुत बुरा लगा था, लेकिन हमारे पास इतनी दौलत होते हुए भी, तुने उन लोगं को लोन देने की बात की, तुझे दोस्तों की कितनी चिंता है यही सोच रहे थी, बट यूर राइट बीटा, सौरी ममी, बिना आपके परमीशन के मैंने उनको मलत का वादा कर दे, विराट, किसी जरुवत मन की हेल्प करना, उपरवाले के बैंक में एवडी करने जैसा है, बहले ही वो लोग पैसे ना लोटाए, लेकिन उपरवाला तुम्हें सूच समेत उसे लोटाता है, किसी अच्छे काम के लिए, किसी की परमीशन की जरुवत नहीं है, गॉड ब्लेस यू, थैंक यू, ममी, ये काटून आया नहीं अब तक, हाई, आप तो बहुत तुम्हारे एक इशारे पर ना पहुंचो, तो आशिक होने का मतलब ही क्या है, मुझे पुर्दक छोड़ दोगे, नो वरिस, प्लीज कम, थांक यू, अब बठो, बठो, ये किस लिए, सेफ्टी के लिए, किस की सेफ्टी, मेरी खुद की, पर क्यों, मैडम, अचानक स्पी बठोशन ले लिया जाए, ना रहेगा बास, ना बजेगी बासूरी, प्लीज कम, बहुत अच्छी सूच है, चला क्या, ओके, किसी अरजंट काम से जा रही हो, अगर लेट पहुची तो विराट निकल जाएंगे, अरे सुन तो, ये विराट कौन है, वो विराट ग्रूप कमपनीज के चेर्मेन है, वो आकर चला गया, तो उससे तुम्हें क्या फर्क पने है, क्या पापा, आप भी, आप हमेशा मेरी शादी के लिए जित करते हैं, मैं सोच रहे थी, वो ठीक रहेंगे, मतलब तुम शादी अपनी कुशी के लिए नहीं, हमारी कुशी के लिए करो अब ऐसा ही समझ भीजी है, चलता हूंगा, तुम्हारा भाला करे बेटा, नमस्ते, हाई, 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 कैसी आप, आप जा रहे हैं, एक अज़न्ट मीटिंग है, ओ, ओके, गड़ लाख, फर वो आप ने कहा ना कि मीटिंग है, तो जरूर कोई जरूरी बात होगी, इसलिए थैंक्स अलोट, अब मुझे, अगर आपसे फिर मिल्ला हो तो, कोई बहुस ज़्यादा इंपोर्टन काम है, ऐसा कुछ नहीं है, बात करनी थी, नो प्रॉब्लम, यू करी ओन, यू करी ओन, यू करी ओन, प्ली जोई जोई वित मी, या, अब बट, माय बाइक, जब एक क्यों नहीं पहना है तुमने, अब क्या दिन में भी पहनू, मुझे रात में पहनने की आगोते, तुम्हारा मतलब है, दिन में कभी तुम्हारे साथ आधसा नहीं होगा, ये बात नहीं सर, दिन में लेटकर मैं कभी खराटे नहीं मारता, मतलब मैं सोता ही नहीं सर, मेरे कह कहने का मतलब वो नहीं था इनका मैं अब क्या करूं इस नियुक्त पहनता हूं तो इसलिए पहनता हूं क्या बात है सर आप इतना हस क्यू रहे हो मिच इतने इंसान है सर आप मुझे आगे तक टॉप कर देंगे चला बेट जाओ यह बताओ तुम काम क्या करती हो अरे सर क्या बताओ आपको सुबह से शाम तक पसीना बहा कर मेहनत करनी पड़ती है ठक चाहती हूं सर पेट भरने के लिए क्या कुछ नहीं करना पड़ता है शस शस श सामने आवारा लड़के खड़ें आगे बस बहुत बहुत शुक्रिया सर थाइक यू इतना लेट कियो हुग हो गई उनसे पूछ ओ किन बताव और इतना लेट कियो हुआ क्या लेट तुम अंद्र हो कितने ट्राफिक थी ठेक चलापना नंबर दे मेरा नंबर किस शाला मत बन दलाली का काम कर रहा है' दलाली का काम कर रहा हूं मतलब... ये क्या बोला क्या कहना था दिल के बाद दिल में रखने से दिल का बोच बढ़ जाता है ऐसा कुछ नहीं है दरसल आपकी richness में और आपकी character में बहुत परक है स्फूर्ती, मेरे रिचनेस से केरेक्टर ज्यादा दिख रहा होगा लेकिन इस मामले में तुम मुझसे दो कदम आगे हो मैं नहीं नहीं, मैं नो, आई रियली मीन इट मैं, मेरा, हमारा, ऐसा सब लोग कहते हैं लेकिन सब को अपना कहना आपका बड़पन है इसलिए आप किसी का पे दिल बहुत जल्दी जीत लेती हो इंक्लूडिंग में दाट्स वाइ लाइक या लॉट क्या कहा आपनी, मुझे I can't believe it स्फूर्ती तुमारा नाम ही स्फूर्ती दायक है Keep going Sure प्यार मेरा है तू ओ यारा दिल को लगे है तू हाँ प्यारा बढ़ा बढ़ा कदम बढ़ा ले तू चड़ा चड़ा तिर मुझे बिविदू राशिक मेरा तू प्यार मेरा है तू ओ यारा दिल को लगे है तू हाँ प्यारा बढ़ी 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 यो से यो बढ़ी बढ़ी यो से यो अब हम मीले तो मैं सोचूं इतने दिन क्यों थी दू मेरी अदा मेरा ये हुस्ट सब्दा पालिक है तू अब तुझ से ही मेरी शौंगले तेरे नाम से मेरी सास चले आखों में बसा तू ये जान ले तुझे ही चाहा है मुझ पे भरोसा कर दे प्यार मेरा है तू ओ यारा तेरे बीना एक पल भी छेरेन आता ही नहीं साथ मेरे तो घर है सब कुछ लग तो सहीं तेरे लिए छोड़ू मैं ये जहाँ तू है जहाँ मैं भी वहाँ पाया जो तुझको तो मिली खुशी तेरे नाम कर दी है अपनी ये सारे जिन्दगे प्यार मेरा है तू ओ यारा दिल को लगे है तू हाँ प्यारा प्यार मेरा है तू ओ यारा दिल को लगे है तू हाँ प्यारा नमस्कार देखा जाए तो सरकार का हर काम टेंडर के जरिये ही किया जाता है पहली बार हम किसी प्राइविट कंपनी के साथ मिलकर काम करने के बारे में सोच रहे हैं आज की मीटिंग इसलिए बुलाई गई है एशिया का सबसे बड़ा पावर प्लांट हमारे करनाटक में ही है लेकिन बड़े अफसोस के साथ कहना पड़ रहा है कि सबसे ज्यादा पावर की प्रॉबलम भी हमार यहां है इस प्रोजेक्ट से क्या फाइदे हैं क्या मकसद है इन बातों को आपके सामने रखने के लिए दो शक्स डीटेल्स देंगे प्लीज एक्स्प्लेन टू अस येस मेड़ा इससे फैंटास्टिक प्रोजेक्ट इससे पावर प्रॉबलम सॉल्व हो जाएगी और वो सब मुझ में है तो अगर ये प्रोजेक्ट मुझे मिला तो आप लोगों के सारे सपने मैं साकार करूँगा ये प्रोजेक्ट इससे पावर प्रोजेक्ट पड़े अच्छे स्टाइल में समझाया मेरा इंटेंशन भी वही है स्टेट को पावफुल बनाना पर मेरी स्टाइल जरा लगे प्लीज कोपरेट हमारे स्टेट में छे तरीके से पावर को जनरेट किया जाता है गैस नूकलियर पेट्रोल से जो पावर मिलती है वो हमें बहुत कॉसली बढ़ती है इतना ही नहीं किसानों को MNC कंपनीज को सबसेड़ी देनी पड़ती है इस वक्त हमारे पास कुल हाइड्रो पावर प्लाइंट बीस हैं उन में से 6 से 8 यूनिट काम नहीं कर रहे हैं सिर्फ Mississippi और Niagara से पूरे अमेरिका में पावर सप्लाइ होता है यह तो मेरे किये गराएं पर वानी फेड़तेगा भवीषय में हमारा राज्य पावर के मामले में सबसे आउवल रहेगा यह तो थैंक्स वर बीइंग विद में हैव वेरी गुड़ देग इसकी तो आपसे मिलकर बहुत अच्छा लेगा फंटास्टिक एराट यू विल दो इट थैंक यू मैं गुट बहुत बड़ी गलती करने जा रहा है मदमस्त हाथी पर कोई सवारी नहीं करता एक होशियार महावत को मदमस्त हाथी परेशान नहीं कर सकता कड़कती बिजली के सामने आने की कोशिश अच्छी बात नहीं है बिजली की पावर को अपने कबजे में लेकर उसकी पावर को आजमाने वाला नाम एक ही है विराट अभी विराट होगा, आगे खाक हो जाएगा सामने सांड खड़ा ये सोच कर भागने वालों में से मैं नहीं हूँ देख लिया मेरी पावर को सिर्फ एक इशारा और तू उसको प्यारा सुन पूरे राज्यों को पावर देने का प्रोजेक्ट मैंने हाथ में लिया है तो सोच मेरे हाथ में कितनी पावर होगी कि गए पावर C crashes наш कि यहचर은 कि झे er पीक ढई paid झावर्णीム मेरे पाक यहचर आपकẫn झावर्णीम झावर्णीम कर दोक्स टार वोज एके जो रखो, हेवां पिलबस हाळ गवाग खर्बस दर्बस एग इसके पहले भी तुन्हें एक बार मुझे मारने की कोशिश की थी बट नहीं हो सका ट्राइ अगेन अगेन टू विन इट बट डोंट बेट अन डेड होर्स देश को बरबाद करने के नियत वाला बजजाद घद्दार और एक नंबर का देश द्रोही तू है अज़ाइ अज़ाइ दिनेश इस प्रोजेक्ट के लिए हमें नए लोगों की ज़रूरत है तो जितनी जल्दी हो सके फ्रेश टीम को फॉर्म करो अगर चाहो तो बाहर से रिक्रूट करो अगर ज़रूरत पड़ी तो हम उन्हें शिफ्ट करेंगे सॉफ्ट्वेर पार्क दिनेश लास्ट वी के कंपनी सेमिनार में गए थे ना इस सर इंटेलिजेंस इंडिया टेक पार्क अग्जाक्ली तुम इमीजेट उन्हें फोन करके हमारी सिचुएशन को एक्स्प्लेइन करो और हमारी रिक्वार्मेंट बताओ माइट भी देकन हेल पस मुझे रगता है कि उनके पास इंट्रेक्शन करने के लिए काफी प्रॉमिसिंग लोग हैं I think it's a better option Sure sir, within 10 minutes I'll get back to you sir Yeah Hello Sir, this is Dinesh Kataria from Prasad group of companies Hello sir, it's me Chetan from Intelligence India Tech Park Hello So, who is it? Who are you talking about? I don't know how you are looking at it But your voice is great Wow, I just want you Hey, you're a crazy dog! Do you know who you are talking about? Listen, listen to the sound below I know how you are busy at night How are we customers? Ask this to Mammu Which Mammu? Hey, the one who provides us with the items It's a top Hey Mammu Hey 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 Oh my God, I'm scared Hey, save me, the land is running out of here We are going to kill everyone Hey, someone, save me, save me Hey No one will save you I will make you a football I will make you a football First of all, who is talking about the phone? See Who is it? I am Mammu Mammu? Oh my God How do you know How do you know? I am going to contest the flower First of all Broker Broker You are not done You are not done You are not done You are not done I will send you I will send you Where do I send you sir? Where do I send you sir? Oh Where you are Where you are I will call the police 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 If you are not taking it Then I will send you to your house I will send you to your house If I didn't get money Then stop Hey Hey You are not done Let me leave you And you too Listen to me Come in I am going to get a smile Where you are Your head is falling You are not done I am not done You have to make a smile My baby I am nothing My baby No Hi everybody Hello sir Now please introduce yourself This is Mr Virat Prasad Chairman of Prasad group of companies Of course पता है सर यप सर मैं हो गुरू प्रसाद अली मनी केशो प्रसाद सर कीर्ती कीर्ती केलाश केलाश मेरे पिता जी का नाम है जैराज जाधव अब तक के हर एक राउंड में यह रॉल टॉपर्स प्रोजेक्ट के डिटेल के बारे में दिनेश आप लोगों को ब्रीफ करेंगे आप सबको अपने-अपने डिपार्टमेंट में काम करना होगा सीखना ही जिन्दगी है और जिन्दगी एक किताब की तरह है सीखने वाले स्टूडेंट्स भी चाहिए और सिखाने वाले टीचर्स भी चाहिए सो आप फिल्ड वर्क डिपार्टमेंट्स के हैं सीखिए ओके सर फाइनली मेरा एक ही मश्वरा है मैं अकेला आगे नहीं बढ़ सकता मुझे आप सब की जरूरत है सो बी वित मी आई विल सर बट सोच लो सुबह काम पर आने का कोई टाइम नहीं और रात को घर जाने का भी कोई टाइम नहीं सर किसी भी कंपनी को सक्सेस्फुली ग्रो होने के लिए उसमें एट लिस्ट किसी एक को सच्छे दिल से डेडिकेशन देना पड़ता है वैसा डेडिकेशन मेरे पास है यह दनिया कैसे दिया पाँच रुपया बंचाप पाँच रुपी लो पिछले अपने तीन रुपय था अज पाँच रुपय कैसे हो गया भाई साब हमारा धन्दा भी बिल्कुल शेर बजार की तरह है कभी चड़ता है तो कभी उतरता है कुछ पता ही नहीं चलता बहन थोड़ा डिसकाउंट कर दो ना सुनो स्यादा किच-किच मत करो अरे रे तुम क्या जानो पैसा कमाना कितना मुश्किल है अभी तुम ये सब नहीं समझोगी शादी के बाद सब पता चलेगा चुपरो अरे जाजा तु क्या खरीदेगा तेरी दो रुपय की आजा पताती हूँ बड़ा आया हाँ पृति दोनों में कौन सूपरस्टार है अभी भी कन्फ्यूज हो क्या या बात है अज तुमारे घर में लक्षवी पूझा ने क्या नई तो क्यों वो क्या है पूझा के लिए पंडिची को लेकर जा ले है लोई इसनी अरे अरे रे यह पंडिची नहीं है हमारा रिश्टे रहा है यह ना मुझ से शादी करने का सपना देख रहा है ये, इन्हे सपना देखते रहने दो, मैं हाँ करूगी तब ना, येस, यू आर राइप आप एक काम करो, पहले आप इन्हे घर पर ट्रॉप करके आजा, उसकी बाद हम दोनों लोंग ट्राइब पर चलेंगे, ओके, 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 यू आर राइप, या, सुपर हाई, हाई, आप वही हीरो है ना, आप है कौन, ये क्या कह रही है, वही, उस दिन जो रोट पर फाइट हुई थी, कुछ याद आया, ये बताईए, आपके सिर्फ हाथ स्टील के है, या पूरी बॉडी स्टील की है, अच्छा ये बताईए, आप खाते क्या है, खाना खाता हमारे घर के सारे मर्द भी वही खाते हैं, लेकिन मंत्र के अलावा कोछ नहीं आता हेलो, अब है कौन? इसकी क्या जरुरत है वैसे मैं भी अपने फ्रेंड्स का इंतजार कर रहा हूं पर वो तुम्हारी तरह इतनी बगबग नहीं करते हैं बगबग करे तो भी चलता है बट रस्पांसिबिलिटी होनी चाहिए खेर उनसे जादा तुम ही बेटर हो आपकोर्स यह बताइगे अब प्रिंद्स, यही है किया तुम्हारी यूजलेस्स फ्रेंड्स, ट्राइgl सेंस, कॉमन सेंस कुछ भी करने के लिए और तुमने मुझे रिस्टरब किया इसके लिए थांक्स विराट फिर कब मिलोगे यहाँ हमेशा आता रहेगा वाई ब्रादर वाई वाई किरती सर अज फाइनेंशल मीटिंग है ना यह सर बारा से एक तक फाइनेंशल मीटिंग है नेक्स लंजब्रेक और टू थाइने के पोलिशन बोर मिटिंग है और अरूंद फाइज विए इसकेशन विए अल देपार्टमेंट्स तो स्मार्ट यप ओके सर तर यहाँ प्रोजेक प्लांज या केरती या सर थैंक्स सर प्रोजेक प्लांज ओम धिस इस वाट या लुकिंग फॉर या दिनेश सर गुरुबग सभी तक नहीं आये है शाब पांच बजे मीटिंग है सारी फाइस हुनी के पास है ओ सॉरी सर आ फोगाँ एक्स्क्यूज मी यहाँ बोस इस लिविंग यहाँ ओके ओके फाइस वापस चाहिए लेकिन वह पैसा तो मेरे पती का है उन्हें में जानदा तक मैं अपनी रिलेशनशीप अच्छी रहेगी और मेरा काम स्मूदली होगा यह सोचा था मैने उस पैसे को मैंने इस रिष्टे की कीमत पर दिया था ये प्रोजेक्ट मेरी ही कमपनी को मिलना चाहिए वरना मैं मीडिया के सामने जाऊंगा और बताऊंगा कि 100 क्रोर रिश्वत ली है आपने जब तुने पैसे दिये थे उसी वक्त वो सारे पैसे मैंने अनाथ आश्रम और स्कूल में डोनेट कर दिये थे अब अगर तुमने किसी से कुछ भी कहा ना तो मैं सबसे कहे दूँगी कि मेरे विरोधियों कि ये मुझे भसाने के लिए एक चाले और कुछ नहीं इसलिए चुप चाप यहां से निकल जो वरना ये मत भूलो तुमारी गौवर्मेंट अगर चल रही है तो हम जैसे बिजनसमेन की वज़े से समझ गई ना तुम जैसे दमकी देने वाले नजाने कितने बिजनसमेन चेल में रोटियां तोड रहे हैं तुम्हें भी खानी है तो बताओ तुम जैसे लोगों के आगे जुक कर अपनी कुर्सी बचाने वालों में से मैं नहीं हूँ मैं अपने सपनों को कुर्बान कर सकती हूँ पर आदर्शों को नहीं नफ गर तरह आउट आउट आफ या अगर सी एम की तरह और कर दिया ना जिन्दगी भर अफ्सोस करोगे कि आखिर में पैदा ही किया हुआ वाव ब्यूटिल्फॉल फैपिलिस हाई किर्थी तुम वहीं क्यों रुक गई सरे अब गर तो मुझे मैसूर का जू जैसा लग रहा है क्या नहीं पैलस जैसा लग रहा है बेटो नाश्टा करो इस ओके सर नश्टा करने के लिए शर्माने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि हमें दुबारा पूछने की आदत नहीं है यहां का टेस्ट लग जाएगा तो डेली आएगी सर, साड़े ग्यारबजे बैंक ओफिशल्स के साथ मीटिंग है एंड एरिया सवे के लिए एक टीम भेजनी है माजी नमस्ते ममी, यह कीरती है, मेरी मा नमस्ते माजी बहुत टैलेंटेड है, इस वक्त नए प्रोजेक्ट में हमारे साथ काम कर रही है मेरा बेटा किसी को करीब आने नहीं देता, तुम बहुत लखी हो सर, कोई स्पूर्ती नम की मेडम आई है ठीक है, उन्हें अंदर भेज दो हाई स्पूर्ती हाई, आप कैसी है माजी? मैं ठीक हूँ बेटी, बैठो ना जी दो दो लड़ू आ गए तो काले जामून का क्या काम, मैं निकलता हूँ नाश्ता कर लो बेटी मैं नाश्ता करके आई हूँ, कल हमारे घर में छूटा सा फंक्शन है, आप लोगों को जरूर आना है कैसा फंक्शन? मैं एक बच्ची को गोद ले रही हूँ, आपको आकर उसे आशिरवाद देना है, जरूर आएंगे अब मैं चलती हूँ स्पूर्ती, शी इस कीर्ती हाई, नाइस मिटिंग यू सेम हीर, कल आप भी आईएगा शौर, अब मैं चलती हूँ ममी, मैं इने छोड़ कर आता हूँ अरे ये क्या हो इसे? इस कामेंग इतना बिजी मैन और येस, मेरे लिए अपने सारे काम छोड़ कर आ रहे हैं यूनो, जब मैं उनके घर गई न तो उनोंने खुद मेरा स्वाधत किया सच में उसे ने आकर इसे किया येस, मुझसे कहा कि यहाँ बैठो और हमारे साथ नाश्ता करो फंक्शन के लिए जब बुलाए तो I will come ऐसा कहा अच्छा इतना ही नहीं, वो मुझे बाहर तक छोड़ने भी आए फाइनली उन्होंने क्या कहा जानती हो आप एक बच्चे को गोद ले रही है फिर आपकी शादी, बच्चे इसका कोई आइडिया नहीं है क्या ऐसा कुछ नहीं है वो भी हमारे साथ रहेगी अपंक बच्चे, मंद बुद्धी बच्चे HIV पेड़े जिनी दुनिया नफरत से देखती है वो भी उन्हीं की देन है उन्हीं बच्चों में से ये भी एक बच्ची है मतलब हैंडिकाप है नहीं, HIV पॉजिटिव ये नाम सुनते ही कितने लोग भाग खड़े होते हैं ऐसे बच्चे को आप गोद ले रही हैं रियली, यू आ ग्रेट दाट्स वाइड लाइक यू सो मच दाट्स वाइड लाइक यू ऐसा कहा सिंदगी में सबसे मुश्किल काम है इंतिजार करना तुम सब इंतिजार करने के लिए पैदा हुए हो और तुमारा दोस्त इंतिजार करवाने के लिए उसके बारे में ऐसी बाते मत करो मैडम जानती हो कौन है वो हाँ, वो कोई करोड़पती है क्या जी हाँ, करोड़पती ही है, प्रसाद गुरूप अफ कमपनीज का चेर्मेन तो फिर अगर वो चाहता, तो अपनी कमपनी में तुम लोगों को चॉब दिला सकता था ना? फ्रेंड्स को लेबर बना कर उन पर हुकम चलाना वो पसंद नहीं करता दोस्तों के पीच छोटा, बड़ा, अमीरी, गरीबी ये कोई फर्क नहीं होना चाहिए, यहीं वो चाहता है नहीं, नहीं, हम सब को सेटल करने के लिए इस गैरिज के लिए लोन उसी ने दिया है क्या? वो इतना कंजूस है? हम सब लोग अपनी जिम्मेदारी खुच समझे, यहीं उसका मकसद है यह हो सकता है वो, तुम लोगों के सामने नाटक कर रहा हो? जिन्दगी बर कोई नाटक नहीं कर सकता, सच्चाई कभी छुप नहीं सकती है मैंड़ा वो ग्रेट है अरे, तुम उसे वो क्यों कह रही है? हाँ, वो मेरा भी फ्रेंड है ना? एक दूबर मिलने से फ्रेंड हो गए क्या? लड़कियां सुरज की किर्णों से भी फास्ट होती हैं, यह तुछ नहीं पता, देखो लड़कियों को मैं फास्ट तो समझता था, लेकिन इतनी फास्ट होती हैं, तुम्हें देखकर कनफार्म हो गया हाई प्यारों हाई गुरू हाई प्रिती गुरू, टाइम हो गया पूजा शुद्व चलना यार हाँ, हाँ, आवा आती लो बेटी अब सभी अक्षट डालेंगे अल दबेस त्यारों थेलो, तुम कोई गिफ्ट नहीं दोगी क्या ये लो बस इतने से काम चल जाएगा क्या ये भगवान का प्रसाद है ये बहन इसके अलावा आप लोगों को क्या दे सकती है भगवान के आशिरवात से बढ़कर मेरे पास जो कुछ भी है वो ले लो विराट के विश लोन चुकाने के लिए और मेरी विश कामयाभी के लिए इसलिए अब मैं जब भी आऊँ इस बहन को भरबूर प्यार देना देखा गुरू ये क्या कह रही है? शीज वेरी बोल्ड प्यारे इसलिए तो मैं इसे बहुत पसंद करता हूँ समझ गया? इसलिए मैंने पहले ही मना किया था तुझे पता नहीं ये कौन विराट है पापा, इज़ट से बात कीजे इज़ट कवाकर मैं अपने साथ बच्चा लेकर नहीं आई हूँ सौरी दीदी मैं उसे प्यार करती हूँ आप सब उन्हें एक बार देखकर फिर डिसाइड कीजे सुन लिया भागिवान जाने से पहले हाथ पर जोड रही थी और आप देखो, आडर कर रही है इसलिए कहते हैं कि विद्या लोगों को अकल मन भी बनाती है और साथ में बिगार्ती भी है एजी, आप ज़रा चुप रहेंगे देख बेटा किर्थी तूने कहा कि तू उसे पसंद करती है उसी तरह वो भी तुझे पसंद करता है बिल्कुर, वन्ना वो ऐसे मेरे बुलाने पर यहाँ अपना काम छोड़ कर क्यों आते आई लाइक यू ऐसा क्यों कहते सफूर्ती, आई लाइक यू के कई मतलब होते हैं सच कहा, आई लाइक यू कहना कोई बड़ी बात नहीं है फिर भी, आई नीड एन आंसर सो, डिरेक्ट पूछ कर कन्फर्म कर लेना बेटर है कोई जरूरत नहीं है पर मुझे जरूरत है अगर तेरा यही फैसला है तो आज से तेरे लिए इस घर में कोई जगह नहीं अगर मैं आपकी मर्जी से शादी करूँ तो मैं इस घर में रह सकती हूँ इसके क्या गैरंटी है बाबुजी इसे उचलने दो बाबुजी वो लड़का इसे हाँ करेगा तब ना हाँ करेंगे और तुम सबको मनाने के लिए घर भी आएंगे ठीक है एक्सक्यूज मी विराट प्रोजेक रिपूर्ट वन मिनिट सा गुरुबक्ष सार लीजिये सार हलो हाई स्पूर्ती मुझे बात करनी है अब थोड़ी परस्नल है मीटिंग खत्म होने में और एक गंटा लगेगा उसके बाद हम कहां मिल सकते हैं कहां क्यों? हम अपने आफिस में मिलते हैं न? लंच में? ओगे बाई, have a great day Everything is okay विराट हम आपके साथ हैं अंधेरी से जूजने वाली जनता को आप रौष्णी जरूर देंगे वक्त सहीने रहा तो हमें ये अंधेरा घेर लेता है मैं रौष्णी देने वाला कोई महात्मा हो क्या? अंधेरी का एहसास सबको है विराट लेकिन आप रौष्णी दे रहे हैं और यही आपकी एक महान सोच है तेंक्यू सर इट्स माइ प्लेशर थैंक्स अलॉट सर्थ क्या है किर्थी? मुझे आपसे एक इंपॉर्टन बात करनी है चेमर में बात करते हैं, आओ सर्थ ओ एनसिन हेलो हाई विराट मेडम, बॉस तो मीटिंग में बेठे हैं ए मोटे, फोन उने दे या सर्थ या इल कॉल यू बैक बोलो केर्थी, तुम कुछ कहना चाहती थी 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 वो हाँ जस्ट ए मिनिट सुरी स्पूर्थी, मुझे अर्जन कॉल आया तुम्हें क्या कहना था? जी वो हाई विराट बस इसी की कमी थी क्या गुरू, आज तो तुम्हारी लाइफ बिल्कुल कलाफुल लग रही है यह केर्थी, यह स्पूर्थी और शी इस प्रीथी हाई बोलो स्पूर्थी थोड़ी पर्सनल बात है कोई बात नहीं है सब अपने ही है आज तक मैंने समात सिवा क्या लावा कभी अपने बारे में कुछ सोचा ही नहीं लेकिन आपसे मिलने के बात मिलने के बात? मैंने सर बिफोर दाट मैं गाव से शहर आई हूँ तो इसकी वज़ा सिर्फ आप हैं ओहो मैं तो यहां सिर्फ भगवान का भजन करने आई हूँ है ना? देखो विराट इन दोनों को तुम सिर्फ पसंद हो बट मेरे लिए तुम मेरी जान हो इन्हीं पहले मैंने पसंद किया था तुम दोनों से पहले मैं इनसे मिली हूँ फॉर्स लास्ट करने से ज्यादा बेस्ट कौन है यह इंपोर्टेंट है क्योंकि हमारी लाइफ का सवाल है लाइफ सो वाट्स लाइफ हर रोज एक नया सपना देखकर मौत की तरफ बढ़ता हुआ सफर उन सपनों के और जिंदगी के सफर में मैं हमेशा के साथ रहोंगी मैं रहोंगी मैं रहोंगी नहीं वह मेरे है तुम चुप नहीं रह सकती क्या वाइशुड आए श्टॉप इट तुम लोग क्या समझ रहे हो जरा सा अपनापन क्या दिखा दिया तुम तीनों तो मेरे गले ही पढ़ने लगी तुम सब educated हो ना प्यार को तुम लोग क्या समझते हो पूछते ही मिल जाता है चाहोगे तो हासिल हो जाता है या फिर मांगने से मिलने वाली भीक है नहीं ये दो दिलों के बीच का रिष्टा है तो फिर मैं भी तो एक इंसानी हूँ ना इंसान जिसे चाहता है वो चाहत उसके अंदर पैदा होनी चाहिए हाँ वही तो मैं भी कह रही हूँ इस तरीके से और मैं क्या कहूँ अब तुम्हारे बगार जीना बहुत मुश्किल हो गया है लेकिन मैं तो जी ही नहीं पाऊंगी मैं अपनी जान दे दूँगी अफकोर्स मैं जी हूँगी तो तुम्हारे साथ वरना जान दे दूँगी मैं खुद को फासिल अलूँगी मैं तुम्हारी गाड़ी के नीच आ जाऊंगी चब तुम सबको होक्या गया है? पयार हो गया है नहीं, पागल हो गई हो मेरी जान बचाना अब सिर्फ तुम्हारी ही आथों में मैं सिर्फ एकी कहो सकता हूं तीनों में बटने के लिए मैं कोई मंदिर का प्रसाद नहीं हूं ठीक है, वो हमेंसे कौन है, बताओ देखो, तुम सबने अपना-पना फैसला सुना दिया मुझे अपना फैसला सुनाने के लिए टाइम चाहिए कितना टाइम? पता नहीं, जब सही वक्त आएगा तब मैं बताओंगा वैसे एक सच बात सुन लो, मैं तुम में से एक से सच में प्यार करता हूँ और वो जब मैं बताओंगा, तो एक को खुशी मिलेगी, और दो को शौक जिसको खुशी मिलेगी, उससे ज़्यादा बाकी दोनों को संभालना ज़रूरी है हम इतना इंतिजार नहीं कर सकते जिससे प्यार पर भरोसा है, उसे नामुम्किन कुछ भी नहीं है सच्छा ही एक दिन सामने आ जाएगी, बेटर यू पीपल रिलेक्स मैं तुमने से एक से सच में प्यार करता हूँ मैं तुमने से एक से सच में प्यार करता हूँ मैं तुम में से एक से सच में प्यार करता हूँ विराट तुझे समझाने से कोई फाइदा नहीं अब हम दोनों के बीच होगी सिर्फ जंग आज से तेरी उल्टी गिंती शुरू हो गई या तो तू रहेगा या फिर में फुल फ्रीडम हलो, क्या हुआ तेरे बॉस की भट गई क्या तेरे से बात करने के लिए मेरे बॉस क्यों चाहिए मैं ही काफी हूँ, चल भोल इडियट, एए, एए, तेरी तो अबे मेरी नहीं तेरी तो मुलकट माता के मंदीर के मेले की तरह तेरे मूँ में सलिया घुषड के बंद कर दूँगा यू प्लदी अबेटा, एक साथ तीन-तीन लड़किया प्यार करती है सच में, मेरा काम आसान हो गया ये बता विराट, उन में से तुझे कौन पसंद है प्रिती का नेचर कैसा है एगदम लड़के जैसा मेडम लड़के जैसे नेचर वाली लड़की से कैसे शादी कर सकता है खैर, तुझे किर्ती और स्पूर्ती में कौन पसंद है, मैं उससे बात करूँगी मम्मी, प्लीज मम्मी क्या हुआ बेटा? आपको पता है वो तीनो लड़कियां किस पोजिशन में है मैंने एक से प्यार का इजार किया तो बाके दोनों जान दे देंगी मैं आपकी जान बहुत प्यारी है बोस मेरा काम हो गया मम्मी, उनमें से एक से मैं प्यार करता हूँ लेकिन बाके दोनों की जान भी मुझे प्यारी है because I like them, for various reasons सही वक्त देखकर उन दोनों को कण्विन्स करके बड़े प्यार से मैं अपने प्यार को बचा लूँगा ठीक है लेकिन मुझे तो बता ही सकता है कि तो किस से प्यार करता है मम्मी आपको बताया बगार मैं कोई काम नहीं करता है आप अच्छे तेरह जानती है वो तो मैं जानती हूँ, लेकिन उन सब का क्या होगा? लेट देम फील देल लाव हम बेकार में आपस में क्यों लड रहे हैं? किसी दो को तो बैक आउट हो नहीं है? तो तुम दोनों हो जाओ देखो, तुम दोनों मेरी बेहन जैसी हो तुम दोनों ही ना कर दो और मुझे शादी करने दो एक बात बताओ, हम में क्या बुराई है? अपना थोबड़ा देखा है तुने? फाल तु आईरिया है हम तीनों बेहनों की तरह हैं तो तुम ही मेरी रास्ते सर्चा एक्चुली, पहले मेरा शादी का ऐसा कोई भी इरादा नहीं था लेकिन अब घरवालों के लिए मैं भी वैसी हूँ मैं विराट को अपने घर ले जाकर अपने घरवालों को मना कर तो तुम दोनों का मतलब है मैं आश्रम में जाकर भगवान का कीर्दन भजन करूँ तुम दोनों शादी कर रही हो अपने परिवार वालों के लिए और मैं सिर्फ अपने लिए प्यार करने से पहले भी मैंने किसी की नहीं सुनी और ना ही अब सुनूँगी, समझ गई? किर्टी, ये तो बड़ी ही ना समझ है और तुम भी उससे कम नहीं हो लेले, जीने का मसा ले मैं तो इन सबसे प्यारी हूँ लेले, खुशियां बट और ले मैं तो सबसे दुलारी हूँ मैं हूँ महरारी और सिंगे मानी सबसे सूपर अपनी जोडी दे मुझको ना तुम ऐसे बटो दिल को मेरे नायों का तो लफ का मैं कैरम बोड हूँ तीन स्ट्राइकर से कैसे खेलूँ लेले, जीने का मसा ले मैं तो इन सबसे प्यारी हूँ लेले, खुशियां बट और ले मैं तो सबसे दुलारी हूँ प्यार के पीज में यहां जो में आये छाट दू उसे हाँ काट लू उसे बड़े आये काटन वाली तो बनेगी उसके सारे काटोंगी तो मैं और छाटोंगी भी मैं लड़कियों से भाई तुम बचो अपनी अदाओं से यह मरे दिली ये मेरा किसको मैं दूँ जुल्मों से इनकी हाँ दे यारा देरे बिदा हो मुझको नहीं जीना हो तो है मेरा क्यों किसाब दिया है सिंगल सिम का मैं फोन हूँ तीम रिंग टोन मैं क्यों रखूँ लब का मैं कैरम बोड हूँ टीम स्ट्राइकर से कैसे खेलूँ लेले जीन का बसा दे मैं तो इन सबसे प्यारी हूँ लेले खुशियां बढ़ दोर ले मैं तो सबसे दुलारी हूँ लेले खुश बढ़ खुश खुश गुश खुश है किससी ने एफुश फिर गेले हूँ लेले खिर बढ़ का मैं तो 5-10 , 1-1, 1-1, 1-1, 1-1 छोड़ सारी दुनिया दारी करतों मुझ सयारी तू मन चला हाई थोड़ा चुल बुला आई है अपनी बारी खेल तू ब्यार की बारी तू है मज़ तू और मैं तेरी लला पनसी बजा के गोपियों का ना बनू पिष्ट बनेया फ्लूट साइट में रखे मैं तो चाहू बढ़ना दूरिया छोड़ी दोना कर चुन तू मुझ तू मैं हूँ तेरी जापानी गुणिया सिंगल सिम का मैं फोन हूँ तीन रिंग टोन मैं क्यों रखूँ लफ्टा मैं कर रमबोड हूँ तीन स्ट्राइकर से कैसे खेलूँ जोमी बहुत लगना है जोमी क्या कहा था तुने मुलकट माता के मेले में जैसा होता है वैसा ही करेगा अब दिखाता हूँ तुझे अरे बाबरे उस दिन तो इसी की बात कर रहा था ना यह त्रिशूल तेरे मोह में और यह हुक तेरे पीठ में फसाओंगा फिर तु माता से अपनी जान की भीक मागेगा सर मैं तो श्री गनेज जी के बाजू में बैठे चुहे के जैसा हूँ जब गनेज जी सामने होता है तो मैं शान से अपनी मूझे घुमाता हूँ और जब गनेज जी चले जाते है तो मैं बिल में घुस जाता हूँ सर बिल में घुस जाता हूँ नहीं नहीं बॉज्स तो तू आ गया अफकोस लेकिन एक बात सुन मुझे बुलाने से पहले सोचना चाहिए था मेरे जाने के बात तुझे अफसोस करना पड़ेगा लेकिन क्यों तू बवंडर है क्या बेलकुल इज़त से नंदी की तरह सर जुकाएगा तो तू बच जाएगा अगर सींग मारने की कोशिश करेगा तो जान से जाएगा सर जुका मैं सिंग हो जिसका सिर कभी नहीं जुकता सर उठा कर खड़ा रहना स्वाबिमान का लक्षन है सर जुकाना इज़त का लक्षन है सर घुमाना घमंडियों का लक्षन है और ऐसे ही सरों को जुगाना इस विराट की स्पेशालिटी है लोक, तूने मेरे प्रजेक्ट को मुझसे छीन लिया सीम के साथ जो मैंने रिलेशन बनाया उसे बिगार दिया तेरी वज़े से मुझे बहुत लॉस उठाना पड़ा है सो, या तो तू मुझे अपना बिजनस पार्टनर बना ले या फिर मेरे नुकसान की भरपाई कर शेर कभी भी कुट्टे के साथ नहीं रहता मेरे साथ दुश्मनी महगी पड़ेगी मेरे अंदर दो गुण है अच्छे आदमी को लेने के लिए यम भी आ जाये तो उसे भी लोटा सकता हूँ लेकिन बुरे आदमी को मैं खुद ही यम लोग पहुचाता हूँ सर्वनाश हो जाएगा तेरा सर्वनाश किसका होगा ये पता चल जाएगा अगर तू सच में मर्द है तो इस मोटे को छोड़ा कर ले जो सिंग मर्द क्या होता है ये आज देख लेना तभी तो तुझ जैसा नामर्द सीख पाएगा अल दे बेस्ट होगा वाएगा सर्व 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 हईश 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 तुछ कर गू हईश हईश ्पव करेंस कि और सेरी क मैं अविःडिक kinda bol यह खर शाफ पर सान तक सुः झाल बड़ सेरी कbé का तक सुः झाल यह जज .... तो झाल यह यह हा know स्वर्ण रहें जो नुमाटनाऊ! जिमझें जाली है? जो editionsंट जाली है! जे जिमझें गहें जाली है? जाली है? खाली है? अब क्या हुआ उन्होंने ये नहीं कहा कि मैं तुमसे प्यार नहीं करता प्यार करता हूं ऐसा भी तो नहीं कहा ना पापा हर बात विश्वास पर होती है और वो विश्वास मुझे है विश्वास ये देख कितना अच्छा विश्वास है ये मासूम विश्वास पर ही पल रही है पापा आप मेरे मामले में दिदी का एक्जाम्पल मत दो तो अब क्या करोगे बेटा? हो सकता है वो लड़की, मैं ही हूँ कॉन्फिडेंस होना चाहिए, लेकिन और कॉन्फिडेंस नहीं इसे कहते हैं सेल्फ कॉन्फिडेंस इसलिए खुट पूटा हुआ नारियल बनकर तुम तीनों को प्रसाद बाट रहा है दक्षुणा ना मिलने पर जैसे आप घूरते हैं वैसा हमारा प्यार नहीं है देख लो भाग्यवान, कैसी बाते कर रही है? अरे मैंने कभी ऐसा किया है क्या? प्रसाद जब खत्म होने लगता है, तब आप बाटने में कंजूसी क्यों करने लगते हैं? देख किर्थी, तेरा प्यार कहां तक पहुचा है ये तो मैं नहीं जानती सच में, अगर तुमें वो चाहिए, तो पहले उसके दिल में प्यार जगाना होगा खुद को बरबाद कर चुकी है, अब उसे पाठ पढ़ा रही है पापा, आप ज़रा चुप रही है, तुम बोलो दीदी आ, मुझे ही चुप कराओ मेरी इसाब से तो हेल्प ले ले, किस की लूँ? चाहे वो लड़का हो या लड़की, दिल की बात हमेशा फ्रेंड से कहते हैं उसके क्लोज फ्रेंड कौन-कौन है, ये पता लगाओ और उनके जरिये, विराड के दिल में तुम्हारे लिए प्यार है या नहीं, एजीली पता चल जाएगा मजो उसके फ्रेंड से ज़ादा, उसके सेक्रेटरी को अप्रोच करना बेटर लग रहा है आपका भाई ही सेक्रेटरी से सबसे ज़्यादा क्लोज है ऐसे स्टेट्मेंट देने की कोई ज़रूरत नहीं है स्पूर्ती, वो अपने मा का लाडला बेटा है, मेरी हिसाब से उसकी मा से बात करना ज्यादा अच्छा रहेगा बक्वास आइडिया, अरे कुछ दिमाग से सोचना यार अरे उसकी मा सेंटिमेंटल है, कुछ नहीं हो पाएगा करेक्ट, उसके साथ ए, तू भी इसमें मत बोल हा सौरी सौरी, उसके साथ 24 आस कौन रहता है सेकरेटरी, जाहिर से बात है हिस वेरी क्लोस टू हिम सो अगर तू उसे इमोशनली ब्लैकमेल करेगी तो उसे इसली अपने कबसे में कर सकती है येस, माजी मुझे आपसे एक हेल्प चाहिए थी किसलिए? और क्यूं? ये मुझे पहले जानना है मेरा सपना है कि मैं आपके घर की बहु बनू माजी तो आपकी रजामंदी जरूरी है न? विराट के रजामंदी की जरूरत नहीं इसलिए तो आपकी मदद चाहिए उन्हें क्या पसंद है? वो किसलिए? आपके बेटी को क्या पसंद है? मैं उन्हें कैसी लगती हूँ उनका पहनावा, रहने की जगे उनका खाना सब, सब, सब ठीक है थेंक यू आहाहा ऐसी चाहे विराट को बहुत पसंद है उसका स्टेटस इंपोर्टन नहीं है कैरेक्टर इंपोर्टन है वो साधा जीवन उच्च विचार वाला आजमी है काम के समय जो कामचोरी करता है ऐसे लोगों को विराट जरा भी पसंद नहीं करता उन्हें अपनी जिन्दगी और काम से बाहर कर देता है मैं विराट से बहुत प्यार करती हूँ आप लोग मेरी हेल्प करो प्लीज प्लीज लगता है यह सच में विराट से बहुत प्यार करती है यह मेरा ही घर है ना डान्स पार्टी चल रही है क्या अरे बापरे सारी चुडेल मेरे घर में इकठा होकर औरकेस्ट्रा का डान्स कर रही है क्या बात है आज मेरा घर संडे बाजार की तरह सजा क्यों है आज से पहले तो यह जंका अखडा हुआ करता था इसका सीक्रेट क्या है यह पता लगाना होगा देख बेटा बहुत अच्छी लड़की है बिलकुल सही जोड़ी है सही जोड़ी है? अरे एक है उसे ही मैं ठीक से संभाल नहीं पा रहा हूँ तुम यहां क्यों आई? मुझे तुम्हारे बास की पूरी डीटेल चाहिए किस लिए? मैं तुम्हारे बास से शादी करना चाहती हूँ इर हमारे बच्चे पैदा होंगे और उसके बाद रुको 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 तुम्हें ऐसी बाते करने में शरम नहीं आती? अगर मैं शरम करने लगूँगी तो कोई तुम जैसा मिल जाएगा जो मुझे बिल्कुल नहीं चाहिए तेरे माँ और बाप शरम करके अलग-अलग रहते तो तु इस दुनिया में आपाता क्या? पृती, तुझे इनके डीटेल्स कैसे पता? इस गधे को छोड़ तु तो सुईरो को पटाएगा मुझे गधा कहो अगर तुने मेरा कहा नहीं माना तो मैं इन सब से ऐसा कहूंगी कि हम दोनों के बीच कुछ चल रहा है ए जी क्या है जी? मान जाओ ना क्या? मान जाओ सुनो ना इस बच्ची के हेल्प करो ना अच्छा अच्छा करूँगा करूँगा दाट्स लाइक गुड़ बॉइ सूपर फैंटास्टिक इससे पता चलता है कि उन तीनों के प्यार को मुझसे ज़्यादा तुम लोग बहतर समझ पाए हो मतलब? उनका सपोर्ट करो उनका सपोर्ट करेंगे तो कमपणी का काम कौन करेगा तीन मारे गैरेज के क्या होगा जो भी तुम लोग का लास होगा मैं भर के दूँगा क्योंकि तुम सब मिलकर मुझे एक लाइफ पार्टनर ढूण के दे रहे हो ना क्या बात है गुरू लोग दो में ही परिशान हो जाते हैं और तुम्हारे बीचे तीन तीन पड़ी है कैसे समवाल होगे? तीन लड़कियों को देख चुका है दो लड़कियों को पसंद कर चुका है उसमें से एक सिलेक्ट होगी एक मिनिट मैं मिस्टर शर्मा बोल रहा हूँ बोलिये कैसे है सर? सिंग के जीते जी हमें कभी भी आराम नहीं मिलेगा सर आसपास के गाउं के लोग आ गए हैं वो प्रजेक्ट नहीं बनाने देंगे ऐसा कह रहे हैं तो हम क्या करें सर? डोंट वरी उनसे कहो मैं आ रहा हूँ उनसे बात करने ये क्या यार? फोर जी जितनी स्पीड में आया उतनी ही स्पीड में उसका नेटवर्क भी कट हो गया ये पंडित का बच्चा यहां बेटके क्या कर रहा है? हाई ब्रो हाई क्या हुआ ब्रो? तब मुझे निवाला कहा जाता है क्या हुआ? मेरी प्रीती प्रीती? ये तुमारी प्रीती क्यों क्या हुआ? उसे कौन टॉर्चर कर रहा है भाई? मुझे बताओ, मैं उसे रास्ता दिखा दूँगा यहाँ कोई अवारा कुटा भी नहीं दिख रहा है कि उसकी उपर छोड़ दूँ प्रीती, प्रीती मुझे ऐसा कुछ भी नहीं हुआ है चलफूट यहाँ से बे बे कहा? चलफूट यहाँ से पता नहीं वो किसी लड़के को चाहने लगी है लेकिन वो लड़का इसे नहीं चाहता फिर भी यह उसके पीछे पागलबनी घूमती रहती है एक आशिक के साथ बेवफाई? मेरी प्रीती किसी और से प्यार करने लगी कौन है वो आशिक नमबर टू? फ्रेंच है, अंग्रेज है या फिर पाकिस्तानी इस देश द्रो के लिए मैं उसे छोड़ूँगा नहीं पता है, पहले मैं भी यही सोचता था लेकिन उसका कल बाड़ी उसके कट्स, उसके सामने हम दुनों जीरो लगते हैं वो तो हीरो दिखता है अरे वो चैलेंजिंग स्टार दर्शन है क्या? डिट्टो दर्शन जैसा ही दिखता है अरे वापरे लड़की को पटाने के लिए उसे मुझसे कॉमपटिशन नहीं करना चाहिए था एक आम आदमी बेचारा कहां से BMW लेकर आएगा और लड़कियों को तो हवाई जहाज में घूमने का शोक होता है उनका शोक पुरा करने के लिए मेरे जैसी की चड़ी भी दिख सकती है आप भी ऐसा कभी मत करना बाकी उपर वाले की मरजी परसाथ कमपनी मुझसाबाद परसाथ कमपनी मुझसाबाद लोग जाओ क्या तकलीफ है तुमें? तुम अपना बोरिया बिस्तर बांद के आज के आज इस जगह को खाली करो क्यों करो तुम लोग पैसा कमाने के लिए ऐसी फैक्टरी बनाने के लिए आते हो फैक्टरी बना भी लेते हो और उसके बाद क्या कहते हो हमारी फैक्टरी से निकलने वाला पानी और धुआ तुमारे लिए खतरनाग है तो उन सब गाव छोड़ कर कहीं आख चले जाओ इस वज़ा से हमें अपनी ये सोने जैसी जमीन तुमें कम दाम में बेच कर हमें दूर जाना पड़ता है हमें कोई रामायन नहीं सुनना है भला इसी में है कि तुम आज के आज काम रुख दो देखिए मैं यहाँ पर कोई जहरीली फैक्टरी नहीं बनाने जा रहा हूँ मैं इस जगा बना रहा हूँ थर्मल पावर प्लांट उस काम के लिए ये जगा गवर्मेंट ने हमें अलोट की है हम वो सम नहीं सुनना चाहते है इस काम से हमारे गवर के किसानों को परिशानी हो रही है इसले जगा खाली करो मैं बचपन से ही किसानों के इजज़त करते आया हूँ और उन्हें तकलिफ पहुँचाने वाला कोई भी काम नहीं करूंगा इस पावर प्लांट से पूरे राज्य को 24 घंटे पावर मिलेगी गाउं से बाहर 11,200 एकड जमीन है उसमें से सरकार ने हमें 4,860 एकड जमीन दी है यहां से तुम लोगों का गाउं 50 किलो मीटर दूर है यह काफी लंबी दूरी है इस पावर प्लांट की चिमनी 120 से 125 मीटर की उंचाई की है इससे बाहर निकलने वाला धुआं किसी को नुकसान नहीं पहुँचाएगा रही बात पानी की तो हम उसे फिल्टर करके यह बाहर छोड़ेंगे उस पानी के ठहराव के लिए हम तालाब बनाएंगे वो भी अपनी जगे में आज की नई टेकनालोजी के हिसाब से मैं कहूं तो आने वाले 50 सालों के बाद भी यहां कुछ नहीं होगा यह सब ध्यान में रखकर ही गवर्मेंट ने हमें अप्रूव किया इससे आप लोगों को कोई लेना देना नहीं है हमारी जगे पर कबजा करने के इरादे से हमें काम करने नहीं दे रहे हैं ऐसे हमने पुलीस कंप्लेंट कर दी तो पुलीस यहां पर आएगी और सबसे पहले तुम लोगों को हटाएगी मार पीट तोड़ फोड़ की धमकी दी तो जेल में डाल देगी लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा क्योंकि मैं तुम सब की बहुत इज़त करता हूँ यह बात मैं पहले कह चुका हूँ एक्जैम टाइम में बच्चे पढ़ नहीं पाते इसके लिए टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं तुमारे गाओं के हर एक जवान को मैं यहां पर नौकरी दूँगा अगर आपको मुझ पर भरोसा नहीं है तो मैं आपके साथ ऐसी एग्रिमेंट करने को तयार हूँ अब बताईए क्या कहते हैं नहीं नहीं इस धोके बास की बातों में मत आओ एए चुप रहो ना जा यहां से जा सर आप काम शुरू कीजिए हम दूसरों की बात में आके आपके साथ गलत कर रहे थे अविनाश बास वहां से कोई जिन्दा ना जाने पाए खातम कर दो सबको ओक्या बास तुकाओ वालों को बेवकूब बना सकता है लेकिन हमें नहीं गलती कर रहे है बच्चे जिद में मता पहले प्यार से समझाता हूँ वो भी दिल से अगर समझ गए तो बच जाओगे और अगर समझने को तयार नहीं हुए तो खुद के आवाज भी सुन नहीं पाओगे जानता है कौनू मैं सिंग का कुट्था कोई था वो तो मेरा फेवरेट है बच्चे हुआ है कर दो य। ते कर दोन अ. ए्याइजा है। ज्याइजवढ एंद ए्याइद वहां ए्याश प्रुह दिस चुट करें! जर चाहल और झाहल जर छोड़ दो खूल से जहुँ एपृए टकार को की इसने और टेस्ट लुका apparently इसने रहए ख्युए...ो patchini है ऊजए अब क्या हुआ? वो हम तीनों में से किसी एक को चाहते हैं, अब वो लड़की कौन है यही तो नहीं पता What rubbish, मेरा बेटा अलग नेचर का है, इतना ही नहीं, वो ये नहीं चाहेगा कि उसके वज़े से किसी की जिंदगी बरबाद हो बीना कुछ सोचे समझे, तुम तीनों, उसके पीछे ही पड़ जाती हो, इससे उसका काम डिस्टरब होता है और तुम्हारी बदनामी, पता है? ये सब सोचेंगे तो हमारी शादी कैसे होगी? हर किसी की अपने-पनी किसमत होती है अहाम हिम्मत हार कर, किसमत की भरों से कैसे छोड़े? इस तरह से नहीं हारते, आप ही ने कहा था अफकोस, मैंने ही कहा था इसलिए हम उनसे मिलना चाहते हैं प्लीज, हेल्प अस एई, इतने जलबाजी भी क्या है? ओ, तो तेरा ही नाम प्रीती है पैसे वाले हैं, तो उनके लिए है हमें चाहिए उनका दिल अगर खाली है तो दे दे वरना साफ साफ मना कर दे मेरा मतलब भी वही है अपने बेटे को फोन करके बताओ वरना हमारी डेट बॉड़ी देखनी पड़ेगी क्या बात है मा, तीनों आई हुई हैं क्या? हाँ बेटा, उसमें से एक तो बिलकुल लड़के जैसी है, है ना? इग्जाक्ली, तुने इन सबसे क्या कहा उस बात को लेकर ये मेरी जान खा रही है ममी, साइट पे एक छोटा सा प्राबलेम आ गया वही, गाव वालों की थोड़ी सी ना नुकर उन्हें बढ़काने के पिछे सिंग का हाथ है बेचारों को कुछ नहीं पता हे भगवाद, फिर क्या हुआ? नो प्राबलेम, एवरिटिंग इस सॉल्ड, प्रोजेक्ट इस आन मम्मी थाइंक गॉड, हैर, इन्हें क्या जवाब दूँ डोंट वारी मम्मी ओके, बाई, टेक क्या शेर तो वहाँ है, तो रिंग मास्टर से हमारा क्या का? सब आ गए क्या? पता नहीं, इस बुढ़े से हमारा का पीछा चोटेगा क्या? बुढ़ा अपनी कने का फल भोग रहा है खत्म हो गया, सब खत्म हो गया मेरे बाद, तेरा खयाल कौन रिखेगा राजे? सुन भागवान, मेरे कुछ जवाप उजी रखी है और इस घर के कागजात, वो सब अब तेरे हवाले कामला पुर्खों की जो जमीन, उस पे जो दो घर है न वो अब तेरे नाम है बेटा, तो खुश रहना मेरे ससूर कितने अच्छे हैं, लेकिन मैंने इनके बार में क्या क्या नहीं कहा बेटी, ओ बेटी हाँ पापा सुन ना, दामाज जी से कहना महरानी नगर में हमारे जो दो घर है न, वो मैंने तुम्हारे नाम कर दी है अब भगवान के लिए वो तुम्हे तहेंस के लिए परशान ना करें पापा सुन बेटा मुझे कुछ नहीं चाहिए पापा, सब बेहनों कोई दे दो तेरे हिससे का तु रख ले पापा मैं कमा के बना, जो मिलता है चुप-चप ले लो बापोजी, आपका इतना इच्छा दिल है यह जाने बेदां मेरे क्या क्या नहीं का बगवान के लिए मुझे बाफ कर दीजे बापोजी मेरे दिल में कुछ नहीं है बेटा, जाने दे छोड़ दे बेटा हमारे घर के पीछे वाला चौथी गली में जो बंगला है ना वो तू ले ले तू लाल्ची खंदन से आई है, तेरे घर वालों के लिए ठीक है बाबुजी, आप खुद को संबाली, मैं आपके लिए दूद लाती हूँ बगबान करे मेरे ससे आज तू क्यों इतना खुश नजर आ रही है, जानती है उन्होंने क्या दिया घर दिया अरे बेवकूफ नहीं, चौथी गली के कोने में वो सुबह से लेकर शाम तक इस्त्री करते थे और खाली समय में वहाँ पर आराम करते थे तेरे दिमाग में कुछ गुशागी नहीं या फिर दुबारा समझाने की जरूरत है मीना हाई वीराद हाई हाई हेलो हम देखो तुम लोगों का प्यार स्वीकार करने के लिए या मेरे प्यार का इजहार करने के लिए मेरे पास टाइम नहीं है सो प्लीज गो बैक नो चांस हम लोग यहीं रहेंगे और अपना प्यार एक्स्प्रेस करेंगे रिजर्ट देने के बाद ही यहां से जाएंगे कौन सा एरिया है मैं यहां पर आई हूँ तुम्हारे दिल को संभालने उन्होंने जो एरिया ना कहकर ठुकरा दिया है वो मेरा है हम ठीक है मुझे कोई डिस्टब मत करना है यह नया केरक्टर कौन है मेरा रिष्टेदार है तुम्हे रास्ता दिखाने के लिए आया है नई मुझे कौन दाना डाल रहा है यह देखने के लिए आया है मतलब मेरा पहरेदार बनके रहने दो ना मेरी तरफ से गेस्ट हाउस की रखवाली करेगा चार बोतल के बाद भी नहीं चड़ी नकली है क्या क्या है कर दो कर दो कर दो कर दो कोई बात में पहन लूँगा कपड़े पहनाने के बारे चू रही है उसमें गलत क्या है उसका एरिया है जो मर्जी चाहे वो करे जैसा चाहेगी वैसे यूज करेगी रहने दो तुम्हें कौन समझाएगा तुम तो लड़की ही नहीं हो कंफर्म करना है हाँ छी खुद को लव क्या है आउट आउट तू क्यों जल रही है उसकी बाटिंग है ओडियंस की तरह मैं चुप-चाप नहीं बैठी हूं क्या तू भी बैठ ना तेरे होने वाले पती को किसी और के साथ देखकर तुझे दुख नहीं हो रहा तेरी पारी आई थी तब ये बात सोची थी तू क् है लव फीलिंग्स के बारे में प्रीति हम दोनों का हाल एक जैसा ही है इस तरह एरिया में बटे रहने से अच्छा है कि हम दोनों साथ में आ जाए बढ़ा अच्छा रहे गाला है उसके बाद तुम मंत्र पढ़ते बैठना और मैं तुम्हारी बगल में बैठकर घंटी है कि अच्छा रहे बढ़ते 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 हैं अरे बबरे बॉस का फोन हलो क्या कर रहे हो मैं नहीं आओंगा सोच कर आराम कर रहे हो सर सर नहीं नहीं सर फोन उठाने में जरा देर होगी पता नहीं किसका फोन होगा इसलिए ऐसा क्या हुआ मेले का वोसिन याद आ गया क्या हाँ सर सुनो अगर मेरी आवाज से इतना डरते हो तो गड़बड करते क्यूं हो ठीक से रहो ना तुम अभी तो कॉफिस क्यूं नहीं आए जी मैं अभी आ रहा हूं सर वहाँ पहुच के फोन करता हूं सर उसके जरूरत नहीं है ठीक है सर कहां चली गई होगी कहीं दिखाई नहीं दे रही मुझे लगता हमारा प्यार दिखकर वो समझ गई होगी कि उसका कुछ नहीं होगा इसलिए भाग गई होगी घर के अंदर तू? घर के बाहर मैं अलो डर कर भागने वाला क्यारेक्टर मेरा नहीं है बाथरूम और बेडरूम मेरा एरिया है रोमान्स चलता है बाथरूम में और माबाप बनते हैं बेडरूम में आहा, तू आदमी है कि मामू है? मेरी बात छोड़ो, जब बटवारा किया था, तो ये एरिया छोड़ दिया था पता नहीं अंदर क्या चल रहा होगा सुमझ में निया तो इसको क्या करें पूजा हो जाने दो, प्रसाथ तुम्हें मिल जाएगा पाप रे, क्या थ्रूल था सूपर्ब एक्सपीरियंस आज के सुक कफल पूरे नौ महीने बाद मिलेगा मंगल सुत्र बांदे के इरादे से आया था लगता है बच्चे का नामकरन करना पड़ेगा सिंगेज किंग ये कहवत आज गलत साबित हुई सिंगेन कमपनीज की सारे संस्थाएं लॉस होने की वज़े से और तो और बैंक से लिया हुआ करजा वक्त पर ना चुकाने की वज़े से मुश्किल में आ गई हैं क्योंकि उन्होंने फ्रॉर करके गलत तरीके से पैसा कमाने का सोचा था मुझसे आगे कोई नहीं यही उनकी गलत सोच उनके नुकसान के वज़व बनी इसलिए सिंग के सारे संस्थाएं अब बंध होने के कगार पर खड़ी हैं और बैंक्स अपने पैसे वसूल करने के लिए उनके प्रॉपर्टीस पे कबजा कर रही हैं इसलिए सिंग अन कंपनीस को दिवालिया घोशित कर दिया गया है नहीं ऐसा नहीं हो सकता मुझे नहीं लगता उससे मिलकर कोई फाइदा होने वाला है प्लीज मेडम ठीक है बुलालो उसे सॉरी मेडम ना टक मत करो, मुद्दे पर आओ अब ठीक है मेडम मुझसे घलती हुई है जिसके लिए मैं माफी चाहता हूँ मेरे पास जो पूझी बच्ची है उसे मैं आपके पाउर प्रोजेक्ट में लगाना चाहता हूँ अब मुझे सिर्फ नाम चाहिए प्रॉफिट में दो परसंट मिल गया तो भी काफी है बस इज़त बच जाए इस विशे में विराट से खुद बात कर लो तो आप कहें तो मैं उसके पैर पकड़ने तक को तयार हूँ हमेशा पैरों में गिरना चाहते हो ये तुम्हारी खांदा नहीं बीमारी है क्या अब क्या करें मेडम अगर जीत नहीं सकते तो शरण में जाकर बचने का कोई उपाय तो ढूड़ना पड़ता है ना मेडम जब देखो मेडम मेडम ठीक है मैं बात करूँगी पर सी एम की तरह नहीं एक आम इंसान की तरह और अगर विराट नहीं माना तो मैं कुछ नहीं कर पाऊंगा थेंकि मेडम क्या बाते तीनों देविया आज एक ही जगा पर नारत की ही कमी थी मैं भी जुड़ जाओं क्या आपके खेल में अब सर तुम तीनों में कोई कमी नहीं है तुम लोगों का प्यार देखकर मुझे बहुत खुशी हुई इसलिए मैं तुम तीनों के लिए गिफ्ट लाया हूँ इसके अंदर जो गिफ्ट है वो हमारे और तुमारे बीच के रिलेशन्शिप को इंडिकेट करता है इसलिए मैं नहीं दूँगा तुम लोगी सिलेक्ट करो और बनने वाले रिष्टे को तुम लोगों को रिस्पेक्ट करना होगा ओके? मुझे गिफ्ट नहीं चाहिए ऐसा कोई चॉइस ही नहीं है अगर तुमने गिफ्ट नहीं लिया तो यू आर आउट अफ दो कॉन्टेस्ट और एक बात मेरे प्यार का इज़ार करने तक तुम लोग इस गिफ्ट को नहीं खोलोगे अगर तुमने इसे खोल दिया तो तुम सिर्फ अपने आपको नहीं मुझे भी धोका दोगे इसका मतलब तब तक हम टेंशन में रहें? अफकोस, इंतजार करना टेंशन है लेकिन उसके हिफाज़ाद करना रिस्पॉन्सिबिलिटी है बॉस ने तीनों को कन्फ्यूज कर दिया है देखो बाजी कौन मारता है अरे प्रीती अगर इसमें राखी निकली तो क्या करोगी बताओ तुम्हें बान दूँगी बोलो मम्मी विराट तुमने खाना खाया खा लिया मम्मी खाना स्पूर्ती ने बनाया था ना तुम्हें अच्छा लगा बिटा तुमने ट्रेनिंग दी थी ना मा ठीक है है वहाँ तीनों आई है न क्या कह रही थी क्या कहेंगी बेकार में टेंशन इसलिए मैं आज उन्हें टेंशन देकर हाराम से हूँ ओ ऐसा क्या कर दिया तुने घर आऊंगा तब बताऊंगा ठीक है बेटा मैंने तुझे इसलिए फोन किया कि सीम तुझसे मिलना चाहती है वो कब आ रही है शायद 18th को आ रही है ठीक है ममी बाई गुटनाइप Okay, take care Sir, आप लो कौन है? आउट, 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 चल, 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 आउट, आउट Sir, में ग्राइवर, आउट Yes, sir, line clear आप कौन है, sir? Madam, please What happened? What is going on here? Sir, सीम आ रही है, तो यहाँ सिक्रिटी चेक होना जरूरी था यह सब कह रहे हैं कि यह आपके लोग हैं अगर यह बात सच है तो, sir, it's okay अगर यह सच नहीं है, तो उनके आने तक जरा, sir यह सब मेरे अपने ही लोग हैं बट इतने इंपोर्टन नहीं हैं विराट, यह सब कौन हैं? सब सर्वेंट्स हैं, शीज कुक, यह घर के कामवाल, यह बेडरूम बाथरूम क्लीन करने वाले हैं लेकिन दिखने में तो पढ़ी लिखी लगती हैं बट गवर्मेंट टूल के हिसाब से सब अपनी मर्जी से काम कर रहे हैं, that's why I like them और भी कोई तुम जैसे हो तो बताना, हमार गवर्मेंट बंगले में हाउस कीपर की जरूरत है बुडिया सठी आ गई है प्लीज मैम प्रोजेक्ट का काम कैसा चल रहा है? चलिए, सब प्लीज बार चलिए प्लीज बार चलिए विराट, मिस्टर सिंग आये थे वो तुम्हें जॉइन करना चाहते हैं नई मैडम, चाहिए तो पूरा प्रोजेक्ट उने दे दीजे ऐसा फैसला मत करो वो मेरे पास आये थे और माफी मांग रहे थे लकिन उन पर भरोसा नहीं कर सकते मेडम जन से लेकर मृत्यू तक के बीच में नजाने हम क्या क्या करते हैं अच्छे, बुरे पता नहीं कैसे कैसे रास्ती अपनाते हैं और आगे ही बढ़ते जाते हैं उस दिन ये पाप प्रोजेक्ट अपने हाथ में लेने के लिए जूट बोलकर उन्होंने सौ करोड दिये और पता नहीं क्यों मैं भी उनकी बातों को सचमान बैठी और वो पैसा मैंने अनाथाश्रम में दे दिया कैबिनेट ने जैसे ही ये प्रोजेक्ट तुम्हें दिया वो मेरे पास आया और मुझसे जगड़ा करने लगे तब उनकी सच्चाई सामने आई लेकिन उनका दिया हुआ पैसा समाज के कई लोगों के काम आया उन्होंने कहा कि मैं बदल चुका हूँ तो अब ऐसे में उन्हें एक मौका तो मिलना ही चाहिए ठीक है मैडम जैसे आपके मरजी ठाइंक्स शाम को मुझे एक अरजन्ट मीटिंग में चाना है सो आई हव तो गो बैक मैं खास यहाँ प्रोजेक्ट का काम कैसे चल रहा है वही देखने के लिए आई थी ओके मैडम तो वहाँ चल कर देखने है मिस्टर विराट मैं से बात करके मीटिंग फिक्स करती हूँ ओके मैडम रुक जाओ मैं कुक हूँ मैं तुम्हारे घर के नौकरानी हूँ तुम लोगों को छोड़ो और मैं यह सब तुम अपनी मर्जी से कर रही हो ना मसाग बहुत हो गया बी सीरियस अब यह बताओ उम तीनों में से तुम्हें कौन पसंद है पसंद नहीं प्यार हाँ वही जिस दिन उसने मुझे प्रपोस किया उसी दिन मैं कह देता लेकिन उस दिन मैं थोड़ा टेंशन में था कह देता तो पता नहीं अब तक क्या उथल पुथल हो जाती बट टुडे आई होप यू अंडेस्टैन क्योंकि मेरा फैसला अल्रेडी तुम लोगों के पास पहुँच चुका है जाओ जाकर मेरा दिया हुआ गिफ्ट लेकर आओ ओपन करो यह क्या है मदर सिंबल और मेरा फ्रेंड्शिप बैंड पर मुझे तो यह लाल कलर दिया है कम से कम चंदन ही दे दे ते तो माथे पर लगा कर कीरतन भजन तो करती रहती कस्तूरी की कीमत बंदरिया क्या जाने है मैं भी नहीं समझी स्पूर्थी लाइफ में इजज़त, आदर और प्यार ऐसे कई चेहरे होते हैं और तुम्हारी मैं करता हूँ इज़त मेरी मा का और तुम्हारा जनम दिन एक ही दिन है तुमने कुकिंग की सब कुछ संभाला इसलिए मैं तुम्हें मा की तरह इज़त देता हूँ एश्वर्या, एश्वर्या, एश्वर्या सर चल कर आशिरवात दे दीजे मैं? जी हाँ सर सभी बड़े लोगों ने आशिरवात दे दिया न इस बच्ची के लिए आप एक बड़े भाई बनकर आशिरवात दे सकते हैं न तब उस बच्ची की तुम मा बनी और मैं भाई बना तो हम दोने के बिच क्या संबंद हुआ मा बेटी का बेटा एक बेटा मा के इज़्जत करता है उसकी पूजा करता है और कुछ नहीं केर्थी तुम्हें कैसी दोस्त हो जिस पर मुझे फक्र है पर क्यों मुझसे कोई भूल हो गई क्या मेरा प्यार तुमने प्यार किया होगा but not from my side as a life partner मैं तुम्हें पसंद करता हूँ लेकिन पसंद आने वाले से ही प्यार नहीं होता है प्यार किसी एक से ही होता है तुम जब फर्स टाइम उससे मिली थी क्या कहा था किसी भी company को successfully grow होने के लिए उसमें at least किसी एक को सचे दिल से dedication देना पड़ता है वैसा dedication मेरे पास है I want to be a part of the successful company, sir So, you are part of my company you are part of my success but not for my life ठेक्या अब रही ये बेचारी अच्छे बुरे की कुछ भी पैचान नहीं है और मेरे पीछे यहां तक चली आई इसके तेवर लड़के जैसे हैं पर मेरे लिए अपना घर छोड़ दिया तुम दोनों ने अपने हिस्से में किचन और साइड का हिस्सा बाट लिया ये तो सीधा बेडरूम में ही गुसाई इतना है नहीं आकर पूरा हग जताने का साज भी किया और अच्छे लाज ही उसका गहना है और उस गहने की परवा किये बिना वो सब वो मुझे सौंप चुकी है ऐसा तुमारे सामने नाटक किया और एक बाद किसी मर्द को अगर पूरी तरह से कोई पैचानता है तो वो या तो उसकी बीवी या तो उसकी माँ लेकिन प्रीती ने इसने मुझे एक पती के रूप में देखा इसलिए मेरे दिल में भी यही है स्पूर्ती तुम्हारा लक्ष है समाज सेवा औरों का दुख बाटना सो तुम्हें एक आप्षन है तुम मेरे बिना भी खुश रह सकती हो है की नहीं और रही कीरती यह मुझे से प्यार नहीं करती मेरी दौलत से प्यार करती है सो तुम्हें चाहिए एशो आराम आमाराइट लेकिन यह मैं कौन हूँ, क्या हूँ यह जाने भी नहीं मुझे से प्यार कर बैठी मैं दौलत मंद हूँ, गरीब हूँ कुछ भी नहीं पूछा यह सब इसे बताया मेरे दोस्तों ने तब भी इसकी एक ही खौईश थी मेरा प्यार मैं तुम तीनों के लाइफ का पार्ट हूँ उसी तरह तुम तीनों मेरे लिए बहुत ही इंपॉर्टन्ट हो मैं किसी को खोना नहीं चाहता इतनी भी क्या जल्दी है पहले मम्मी से तो बात कर लूँ अब ही उन्हें मना कर आती हूँ हर काम में जल्द बाजी हरो अब हलो मैं कब से देख रहा हूँ तुम पेग पेग उतारे जा रहे हो आखिर बात क्या है कर्जा हो गया क्या हरे बोलो ना मैं किसी से कर्ज क्यों लो छोड़ना बिजनिस में लॉस हो गया अगर बिजनिस में मुझे लॉस होता तो स्मगलिंग शुरू कर देता स्मगलिंग ठीक है कोई फैमिली प्रॉब्लम तो नहीं है ना मेरी कोई फैमिली फैमिली नहीं है तुमारा हूँ मैं इचाब में तकलीफ गाउड उबादूंगा मोशन कैसा होता है जर्बर आराम से खेर किड्णी सब कुछ हो किया है बहे बुझे प्रेम रोग बात करता है पैग लगाने आया हो क्या अचा ये बताओ तुम्हारी क्या प्रॉब्लम है कि ऐसी जरुवत पड़ी बताओ हसीना का धमाल हसीना का धमाल हसीना का मतलब मेरी घरवाली का प्रॉब्लम तुम्हारी घरवाली भाग गई तुम्हे ठोड़ कर भाग गई तुम्हे ठेंगा दिखा गई वो किसी और के साथ भाग गई तु भी मेरी तरह लुट गया दोस्ट शुक्राब्या, ना मेरी घर वाली भागिया ना कोई और प्राब्लम है, वो तो बस इसलिए कि मुझे खुद समान घर ले जाना पड़ता है ऐसा क्या, डोन्ट फिल बैड ब्रदर, दोनों की सेम प्राब्लम है, मेरी प्राब्लम छोटी पैक के बराबर है और तुम्हारी पोटल के बराबर है गुरू, इस पानी की बोटल को जरा और स्ट्रॉंग बना दे यार, चियर्ज देखिये, पहले जो कुछ भी हुआ, उसे भूल जाईए, अब तुम दोनों मिलकर इस राज्य का सुधार करो, यही मेरा सपना है मकसद अगर अच्छा हो, तो मैं किसी के साथ भी हाथ मिलाने को तैयार हूँ अब क्या है मिस्टर सिंग, आपकी कोई प्रॉब्लम है क्या? प्रॉब्लम की शुरुवात तो मैडम, आप ही से हुई थी पुरानी बातों को मत दोहराएए पुरानी बातों को अगर भूल गया, तो फिर वसूली कैसे करूँगा? मैं एक बिजनसमेन हूँ, इन्वेस्ट के साथ साथ इंट्रेस्ट भी तो मिलना चाहिए इस तो मच मैंने तो पहले ही कहा था मैडम, साब को चाहे जितना दूद पिलाओ, वो तो जहरी उगलेगा आफ कोर्स, जो भी मेरे रास्ते में आया है, मैंने उसे कभी आगे बढ़ने नहीं दिया जड से उखाड फेंकना मेरी आदत है इस महान कारे को महान तरीके से निप्टाने वाली महान मुख्यमंत्री, आप है इसको बली वेदी तक पहुँचाने वाली आप है लेकिन हार पहन कर जो बली पहले चड़ेगा वो होंगी आप इल्जाम इसके सिर लगेगा लेकिन तुम्हें खतम करूगा मैं और ये विराट जेल में चक्की मीशेगा So I am safe, happy journey, good bye याई याँ हुँ लग कि एता प्रण कि सहते अचश हुँ भुप कि भुष कि प्रुब फ्रह एक हो वे वेड लुड़ु नहीं हुआ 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 छुर। ऐह अराफ, आपक शूwn ऐख खेंगे हैं कोडं लिखंग तर बिखा है करतियो कोड्री वरो खेंगर ऊग्द एद एखेंगे द्द्ध कर शु Farmayर करेंख पास बहु करो बंस हम हमें प्लेए और कि वह गो हाई खरे सर्ट हई आए है च्हों है और कि यूडसी हाई हाई कि उलेंगे ऑज सराफा कुछ पैंग हारा उर्फ ज Яगा है कि पिर्फ प्रेश्स क्लिद्ट उम एlaxनए होcha कि अजल कैसा सक्त Whoo और कि ने निवक। हाइ侏 कि अ प्रेंग यहा रजो ाइश यहाइu हाइ है kण हाह! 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 आप कर दो जह थ होगा कर दो आफ दिल्ग पाल बद्ग गूडिया री नी टिल्ग कर दो आप होगी आप तो ओ रह दो एड़ें अदर आपराइब एड़िया थैं दो मुछ सखोगे ले पूला मुछ। एई! मेरा पती क्यासा है? हलो, वो तुम्हारा पती तब ही बनेगा, जब तुम सासुमा के पैर छू कर आशिरवाद लोगी जेच में, तुम्हें बहुत जल्दी है सर, मीटिंग का टाइम हो गया है चलता हूं मा